हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं class 9th biology के चैप्टर tissues का एक और न्यू टॉपिक, और वो न्यू टॉपिक है connective tissue. प्रीवियस सेशंस में हम अब तक बात करते आ रहे थे Animal Tissues के कॉन्सेप्ट के ऊपर, और मैंने आपको बताया था कि चार तरह के होते हैं Animal Tissues जो हमें इस चैप्टर में पढ़ने होंगे। तो कौन से होते हैं वो four types of animal tissues? Epithelial tissue, muscle tissue, nervous tissue and connective tissue. और आपको ये बात जानकर के बेहद खुशी होगी कि इन चारों टाइप्स में से हम ऑलरेडी तीन टाइप्स को पढ़ चुके हैं, कवर कर चुके हैं अपने प्रीवियस लेक्चर्स में। So epithelial tissue, muscle tissue and nervous tissue, इन तीनों को ही हमने पढ़ लिया है अपने प्रीवियस लेक्चर्स में। तो अब फाइनली बारी आती है एक आखिरी टाइप ऑफ Animal Tissues को पढ़ने की, जो हम पढ़ेंगे बिल्कुल आज के सेशन में। तो आज के सेशन में हम क्या पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे connective tissue को। और बस यही है हमारे आज के सेशन का टारगेट। होपफुली आप सभी को समझ में आया होगा। तो अब एक काम करते हैं ना, अपने इसी टारगेट को अचीव करने के लिए आइए करते हैं अपने सेशन की शुरुआत। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccesspathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट है और वो है आप सभी की सक्सेस। तो इसी अच्छी बात से हम शुरू कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हम पढ़ेंगे, समझेंगे और हाँ, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली याद भी रखेंगे connective tissue को। ओके, चलो फिर आ जाओ बेटा, कहानी शुरू करते हैं आज के सेशन की connective tissue के साथ। अब देखो, कुछ बच्चों को ना है ना, मतलब ऐसा ख्याल आ रहा होगा या दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि मैम ये जो connective tissue है ना, मतलब ये जो Animal Tissue है, इसको connective tissue ही क्यों बोलते हैं, मतलब इसका कुछ और नाम क्यों नहीं रखा गया, टिंकू मिंकू रिंकू टाइप्स, इसका नाम connective tissue ही क्यों रखा गया? तो बेटा इस सवाल का जवाब तुमको मैं देती हूँ, लेकिन उसके भी पहले मेरी एक बात मानो, मतलब सुनो पहले तो, और फिर इसके बाद में उसको समझने की कोशिश करना, उसको मानना कि ये जो connective tissue होता है ना बेटा, इसकी तुम जितनी तारीफें करोगे ना उतना कम है। तुम तो बस ये समझ लो कि ये मेरा फेवरेट टिश्यू है। क्यों? क्योंकि ये connective tissue बॉडी में रह करके बहुत सारे काम करता है, मतलब बहुत सारे फंक्शंस परफॉर्म करता है। अब देखो, ये तो ऑब्वियस सी बात है कि कोई भी टिश्यू यदि बॉडी में है तो वो बॉडी में रह करके कुछ ना कुछ तो करेगा, है ना, ये तो बट ऑब्वियस है। लेकिन ये जो connective tissue होता है ना बेटा, ये तो कुछ अलग ही लेवल का होता है टिश्यू। ये बॉडी में रह करके तरह तरह के काम करता है। मतलब जैसे जैसे हम connective tissue को डिटेल में पढ़ते जाएंगे आगे, है ना, जैसे जैसे अपना ये सेशन आगे बढ़ेगा, तुम हैरान होते जाओगे कि बाप रे, बॉडी में रह करके connective tissue ये वाला काम भी कर रहा है, ये वाला काम भी, ये वाला फंक्शन भी। एग्जैक्टली मैं ऐसे ही कुछ आपको समझाना चाह रही हूँ कि बॉडी में रह करके बेटा ये कई तरह के काम करता है।
और इसीलिए यहाँ पर मैं शुरुआत में तुम्हें connective tissue के सारे फंक्शंस एक साथ नहीं पढ़ाने वाली। मैं चाहूँ तो यहाँ पर मैं क्या कर सकती हूँ, एक स्लाइड आपके सामने प्रेजेंट कर सकती हूँ जिसमें कि लाइन से क्या लिखे होंगे, connective tissue के फंक्शंस लिखे होंगे, और तुमको वो मैं पढ़ा भी सकती हूँ। लेकिन फिर होगा क्या, तुम बोलोगे कि मैम ठीक है ये तो समझ में आ रहा है कि ये सारे काम करेगा connective tissue, पर कैसे करेगा वो तो कुछ पल्ले पड़ा नहीं। तो इसीलिए connective tissue की पढ़ाई अपन शुरू करते हैं, उसे डिटेल में पढ़ना शुरू करते हैं, टाइप्स ऑफ connective tissues अपन पढ़ते हैं। तो जैसे जैसे अपनी ये कहानी आगे बढ़ेगी connective tissue की, जैसे जैसे अपना ये सेशन आगे बढ़ेगा, तो मैं अपने आप connective tissues के जो फंक्शंस हैं बेटा वो समझ में आते जाएंगे। सिर्फ लिखने से कुछ नहीं होता, सिर्फ स्लाइड से कुछ नहीं होता, समझना पड़ता है कॉन्सेप्ट को, चीज़ों को। तो सेशन आगे बढ़ने दो, डिटेल में बात करने दो connective tissue के ऊपर, तुमको अपने आप उसके सारे फंक्शंस समझ में आते जाएंगे, आते जाएंगे, आते जाएंगे। और जहां अपना वो connective tissue खत्म होने वाला होगा ना, वहां पर तुमको मैं एक आखिरी स्लाइड लगा दूंगी जहां पर उसके लाइन से सारे फंक्शंस लिखे होंगे। ठीक है, तो वो वाली स्लाइड अपन खा नहीं जाएंगे, वो अपन स्लाइड देखेंगे लेकिन आखिरी में देखेंगे, शुरुआत में नहीं, क्योंकि इसके बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। जैसे कि अगर एक दो तुमको मैं ऐसे समझाऊं तो जैसे मान लो ये मेरा हाथ है, ठीक है, अब इस हाथ में बेटा क्या है, स्किन है, स्किन, ठीक है, और अंदर जाएंगे तो क्या होगा, तुम्हें मसल्स मिलेंगी ना, मांसपेशियां। अरे हाथों में क्या होती हैं, स्केलेटल मसल्स होती हैं कि नहीं होती हैं? अरे याद करो ना बेटा, मसल टिश्यू अपन पढ़ चुके हैं। तो जिस बच्चे ने मसल टिश्यू वाला लेक्चर लगा लिया होगा वो मेरी इस बात से रिलेट कर पा रहा होगा, ठीक है। और जिसने नहीं लगाया बेटा, कौन से दिन के इंतज़ार में हो, इस वीडियो को पॉज करो, सबसे पहले जाकर के पिछले लेक्चर्स लगाओ, बैकलॉग अपना क्लियर करो, इसके बाद में ये वाला सेशन देखो, तो तुम मेरी बातों को बेहतर तरीके से समझ पाओगे, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, हाँ ये मेरा हाथ है, हाथ में मेरी स्किन है, अंदर जाएंगे तो मसल्स मिलेंगी और अंदर जाएंगे तो हड्डी भी मिलेगी, बोन्स भी मिलेंगी। तो बेटा मेरे हाथ में तीन चीज़ें हैं, स्किन, मसल्स एंड बोन्स। तुमको क्या लगता है ये तीनों आपस में बिल्कुल मतलब ऐसे अलग अलग रहते हैं क्या, इनकी कट्टी रहती है क्या कि बोन मसल से बात नहीं करेगी, मसल्स स्किन से बात नहीं करेंगी, ऐसा कुछ हो तो, ऐसा कुछ तो भी होता है क्या? मतलब क्या इनके बीच में कोई कनेक्शन नहीं होता क्या? क्या इनके बीच में कोई लिंक नहीं होता? भाई स्किन, मसल्स, बोन्स ये सब है कहाँ? फिलहाल मैं अपने इस हाथ की बात कर रही हूँ ना बेटा, तो इस हाथ में हड्डियां भी हैं, मांसपेशियां भी हैं और स्किन भी है। तो मेरा सवाल तुमसे ये है कि क्या इनके बीच में कोई लिंक नहीं होगा क्या? इनके बीच में कोई कनेक्शन नहीं होगा क्या? ऑफ कोर्स होगा बेटा। जैसे कि मान लो कि अगर मैं अपने हाथ को ऐसे पिंच करूं तो तुमको क्या लगता है कि पिंच करने से केवल स्किन आ जाएगी क्या? मांसपेशियां बोलेंगी कि हम क्यों ऊपर आए, हमें तो किसी ने बुलाया नहीं।
ऐसे मैं पिंच करूंगी तो तुमको क्या लगता है कि मेरी स्किन अलग हो जाएगी क्या? सिर्फ स्किन आएगी, मसल्स नहीं आएंगी, ऐसा होगा क्या? ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बेटा हाथ की जो हड्डियां हैं, जो मसल्स हैं, जो स्किन है, बाकायदा उनके बीच में कनेक्शन होता है। कनेक्शन होने का मतलब और आसान शब्दों में समझाती हूँ बेटा कि ये जो अपनी स्किन है ना, मतलब अपनी या अभी फ़िलहाल मैं अपने हाथ की बात कर रही हूँ, तो मेरी ये जो स्किन है ना, ये बाकायदा नीचे मसल्स से जुड़ी होगी और ये जो स्केलेटल मसल्स हैं मेरे हाथ में, वो बाकायदा हड्डियों से, मेरे हाथ की जो हड्डियां हैं ना, उनसे जुड़ी होंगी। कनेक्शन, जॉइंट की मैं बात कर रही हूँ बेटा। तो ऐसा नहीं कि मैं पिंच करूंगी तो केवल स्किन ऐसे हाथ में आ जाएगी, बाकी मसल्स बोलेंगे कि हम क्यों आए ऊपर, हमें थोड़ी ना बुलाए किसी ने, हम नहीं आएंगे, हमारी तो कट्टी चल रही है स्किन से, हमें मतलब नहीं है। नहीं, मतलब होता है बेटा, स्किन जुड़ी होती है मसल्स से और मसल्स भी आगे जाकर के जुड़ती हैं किससे? हड्डियों से। तो ये जो बेटा जुड़ने का काम हो रहा है ये कौन करेगा? जैसे कि अगर तुमको मैं बोलूं कि यहाँ पर जो है ना एक, मतलब यहाँ पर नहीं, तुम्हारी जो कॉपी है है ना, उसमें तुम एक पेज चिपकाओ, तो कैसे चिपकाओगे? अरे कुछ ना कुछ तो तुम्हें चाहिए ना, ग्लू चाहिए, गम चाहिए, जो ज़िंदगी में बहुत होता है, है ना, ग्लू चाहिए, गम चाहिए, फेविकॉल चाहिए, फेविस्टिक चाहिए, अरे कुछ तो चाहिए ना जिससे कि तुम क्या करोगे, उसको चिपकाओगे पेपर को अपनी कॉपी में। कुछ नहीं तो सेलो टेप चाहिए, मतलब कुछ ना कुछ तो चिपकाने वाली चीज़ चाहिए ना जिससे कि तुम पेपर को चिपका पाओगे कॉपी पे। वही तो मैं बोल रही हूँ कि अगर स्किन जुड़ी हुई है मसल से, मसल्स जुड़ी हुई है हड्डी से, तो ये कनेक्शन हो कैसे पा रहा है, ये जुड़ाव कैसे हो पा रहा है? तो बेटा उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है यही connective tissue. पहला सवाल क्या था जो तुम्हारे मन में चल रहा था कि मैम इस टिश्यू का नाम connective tissue क्यों पड़ा, रिंकू टिश्यू क्यों नहीं बोल सकते, मिंटू टिश्यू क्यों नहीं बोल सकते, connective tissue क्यों बोलते हैं? क्योंकि बेटा इसके साथ तो ना वो वाली कहानी होती है कि जैसा काम वैसा नाम, कि जैसा इसका काम होगा एनिमल बॉडी में इसका नाम भी उसी तरह का पड़ गया। इन शॉर्ट बेटा ये जो टिश्यू होता है ना, ये बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स, डिफरेंट tissues के बीच में एक लिंक बना देता है, एक कनेक्शन बना देता है। यानी कि ये connective tissue एनिमल बॉडी में जो डिफरेंट tissues होते हैं, जो डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं, उनको ये आपस में कनेक्ट करने का काम करता है। तो किसी महान ने सोचा कि यार देखो ये जो टिश्यू है ये एनिमल बॉडी में रह करके कर क्या रहा है, ये डिफरेंट ऑर्गन्स को, डिफरेंट tissues को आपस में लिंक करने का काम कर रहा है, कनेक्ट करने का काम कर रहा है। तो एक काम करते हैं ना, इसको connective tissue ही बुलाने लग जाते हैं, मतलब इसका नाम ही क्या रख देते हैं, connective tissue, कि जैसा काम होगा वैसा ही नाम होगा। समझे? तो स्किन को मसल्स से जोड़ने का काम किसका होगा, ये जुड़ाव पैदा करने का काम किसका होगा, connective tissue का। भाई जैसा काम वैसा नाम, ये जैसा नाम वैसा काम, कि स्किन को अगर मसल्स से जोड़ना है तो कौन जोड़ेगा, connective tissue.
अगर मसल्स को, अगर मसल्स को हड्डियों से जोड़ना है तो कौन जोड़ेगा? Connective tissue. अगर हड्डी को हड्डी से जोड़ना है, बेटा हड्डी भी तो हड्डी से जुड़ी रहेगी ना, तो अगर एक हड्डी को दूसरे बोन से जुड़ना है तो कौन जोड़ेगा? कौन करेगा ये जोड़ने वाला काम, कनेक्ट करने वाला काम? Connective tissue. ये जो बेटा अपना जो शरीर के अंदर जो ढांचा होता है ना, ढांचा जिसको अपन बोलते हैं स्केलेटन, जिसके प्रेजेंस के कारण ही आज हमारा ऐसा पोस्चर बना हुआ है। कभी आपने ऐसा सोचा है कि मैम अगर हमारी बॉडी में, तुम लोगों ने बेटा कभी ना कभी तो तुम लोग Biology लैब गए होंगे ना, अरे अपने स्कूल्स की कभी ना कभी Biology लैब तो गए होंगे ना। अगर अभी तक नहीं गए हो तो जो भी आपका आ, स्कूल में साइंस टीचर हो उनसे रिक्वेस्ट करो कि मैम एक बार हमको Biology लैब विजिट करवाइए स्कूल की, ताकि हमें ये पता चले कि हमारा जो स्केलेटन है, जो ह्यूमन स्केलेटन है वो कैसा दिखता है। पिक्चर तो तुमको मैं अभी दिखा देती हूँ ह्यूमन स्केलेटन की, लेकिन आ, तुम जो है इसको साक्षात जाकर के देख सकते हो कहाँ, अपनी स्कूल्स की Biology लैब में, साइंस लैब में, ठीक है। तो देखो ये होता है बेटा क्या, हमारा स्केलेटन। हर इंसान अंदर से ऐसा ही दिखता है, ऊपर से इंसान कैसा भी क्यों ना लगे, लेकिन हर इंसान अंदर से ऐसा ही दिखता है। क्यों? क्योंकि हर इंसान का जो स्केलेटन है बेटा वो ऐसा ही दिखता है। मैं भी अंदर से ऐसी दिखती हूँ, तुम भी अंदर से ऐसे ही दिखते हो। तो ये जो आज हमारे बॉडी का एक पोस्चर मेंटेन्ड है ना, जो आज मैं आपके सामने ऐसे खड़ी हुई हूँ, बड़े अच्छे से पढ़ा रही हूँ ऐसे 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 करके, वो मैं कैसे कर पा रही हूँ बेटा? क्योंकि मेरे पास क्या है, ये स्केलेटन है, ये वाला स्केलेटन है, हड्डियों से बना हुआ है ये। हड्डियां जो है आप बोल सकते हो कि बॉडी मूवमेंट्स में हेल्प करती हैं, तभी तो यहाँ पर मैं तुमको तुम्हारे सामने खड़े रह करके ऐसे ऐसे करके पढ़ा पा रही हूँ, हड्डियों के कारण। और हड्डियां क्या हैं? Connective tissue. अभी टाइप्स ऑफ connective tissue अपन पढ़ेंगे ना तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। आई बात समझ में कि नहीं आई? मान लो कि हाँ, मैं तुमसे, मैं पूछ कर रही थी, मैं तुमसे ये पूछ रही थी कि कभी तुमने सोचा है कि मान लो कि अगर हमारे बॉडी में ये ना होता, ढांचा ना होता, अगर ये स्केलेटन ना होता तो अपन, तो अपना क्या होता बेटा? अगर अपनी बॉडी में ये स्केलेटन ना होता ना, ये connective tissue यदि हमारी बॉडी में ना होता ना, तो हम महज मांसपेशी, मांसपेशियों मतलब कि मसल्स की बोरियां होते अपन सब लोग। जैसे कि वो आलू की बोरी नहीं होती है, वो जो होते ना जूट बैग, बोरी मतलब बेटा जूट बैग है ना, तो वो जूट बैग में तुम क्या करो, ढेर सारे आलू भर दो, तो वो क्या बन जाएगी, आलू की बोरी बन जाएगी। तो आलू की बोरी कभी यहाँ गिरती है, कभी वहाँ गिरती है, गिरती कि नहीं गिरती? क्यों? क्योंकि उसके अंदर ऐसा स्केलेटन नहीं होता ना।
तो अगर हमारे पास भी ये connective tissue, ये स्केलेटन ना होता बेटा, ये हड्डियां ना होती ना, तो हम भी आलू की बोरियां होते, मतलब कि हम सभी मांसपेशियों की, मसल्स की बोरियां होते, कभी यहाँ लुढ़कते कभी वहां लुढ़कते। तो अच्छा ही हुआ कि ये हड्डियां हैं बेटा, ये connective tissue है हमारी बॉडी में, बॉडी को एक पोस्चर मिल रहा है, बॉडी मूवमेंट्स हो पा रहे हैं, वरना तो भगवानी मालिक होता, आलू की बोरी बन के कभी वहां गिरते कभी यहाँ गिरते, लुढ़क लुढ़क करके, समझे। उसके अलावा और भी काम सुन लो, आ, हर एक बॉडी सेल को ऑक्सीजन चाहिए होती है कि नहीं चाहिए होती है बेटा? हर एक सेल को, बॉडी के सेल को, चाहे यहाँ का सेल हो चाहे नाखून का सेल हो, मतलब ये टो टो का सेल हो, कहीं का भी सेल क्यों ना हो, हर एक बॉडी सेल को बेटा ऑक्सीजन चाहिए होती है कि नहीं चाहिए होती है? और ऑक्सी जब अपन सांस लेते हैं, जब अपन ब्रीद इन करते हैं, तो अल्टीमेटली जो ऑक्सीजन है वो कहाँ आती है? यहाँ से, मतलब हम नोस्ट्रल्स, हमने बेसिकली इनहेल किया है, तो ये जो एयर है वो हमारी नोस्ट्रल्स के थ्रू कहाँ जाती है? नेजल पैसेज में, फिर फेरिंग्स में, ट्रैकिया में, ठीक है, ट्रैकिया से फिर वही आगे ब्रोंकाई में, अल्टीमेटली कुल मिलाकर के लंग्स में आ जाती है, ऑक्सीजन की नहीं आ जाती है। लंग्स में वो जो एल्वियोलाई होते हैं, याद करो पिछले लेक्चर्स में तुमको मैं बता चुकी हूँ कि एल्वियोलाई क्या होते हैं, ठीक है। तो अल्टीमेटली एयर कहाँ जाती है? लंग्स में आ जाती है। लंग्स में जो एल्वियोलाई होते हैं बेटा, उनके अंदर भर भर के क्या होती है? ऑक्सीजन आ जाती है। तो वहां से जो ऑक्सीजन है वो हमारे बॉडी सेल्स को कैसे मिलती है? दिमाग लगाओ। अरे ब्लड लेकर के जाता है कि नहीं जाता? भाई ब्लड क्या है? ब्लड एक टिश्यू ही है, और पता है कौन से टिश्यू है? ब्लड है एक connective tissue. तो ब्लड बोलता है कि देखो भैया ऐसा है कि मेरा तो बॉडी में हर कहीं जो है ना आना जाना लगा रहता है, मतलब मेरा तो पूरी बॉडी के हर एक ऑर्गन से, टिश्यू से जो है ना अच्छा व्यवहार है, तो मैं तो यहाँ भी जाता हूँ, मैं तो वहाँ भी जाता हूँ, मतलब लगातार जो है ब्लड बोलता है कि मैं तो फ्लो करता ही रहता हूँ पूरी बॉडी में। तो अगर लंग्स सुनो, लंग्स के अंदर जो एल्वियोलाई हैं तुम लोग सुनो, अगर तुम्हें जो ऑक्सीजन है वो बॉडी के सेल्स तक पहुंचानी है तो मुझे दे दो। मुझे मतलब कौन? मुझे नहीं, अरे ब्लड बोल रहा है ऐसा, ठीक है। ब्लड जो है बेटा लंग्स में जो एल्वियोलाई है ना उनसे बोल रहा है कि अगर तुम्हारे अंदर जो ऑक्सीजन भरी हुई है, अगर तुम चाहते हो कि ये ऑक्सीजन डिफरेंट बॉडी सेल्स तक पहुंच जाए तो मुझे दे दो, क्योंकि मैं तो जा ही रहा हूँ, पूरी बॉडी में फ्लो हो ही रहा हूँ, तो मैं आगे जाता जाऊंगा और साइड साइड में क्या होगा, बॉडी के सेल्स को ऑक्सीजन भी बांटता जाऊंगा। प्लस बॉडी सेल्स वो जो कार्बन डाइऑक्साइड बना के बैठे होते हैं ना सेलुलर रेस्पिरेशन से, उस कार्बन डाइऑक्साइड को भी मैं दोबारा से लंग्स में ला करके दे दूंगा, ताकि अब आप क्या करोगे, उसको एक्सहेल आउट कर देना। तो बेटा ये जो गैसेस का ट्रांसपोर्ट चल रहा है ना बॉडी में, कि लंग्स से ऑक्सीजन जा रही है बॉडी सेल्स के पास, बॉडी सेल्स से कार्बन डाइऑक्साइड जा रही है लंग्स के पास, जिसको हम एक्सहेल आउट कर देते हैं। बेटा ये गैसेस का जो ट्रांसपोर्ट है ये बॉडी में कैसे हो पा रहा है? ब्लड के कारण। और ब्लड क्या है? Connective tissue ही है। तो जरा सोचो हमने शुरुआत कहाँ से करी थी कि हाँ स्किन को मसल्स से जोड़ना है, मसल्स को हड्डियों से जोड़ना है, हड्डी को हड्डी से जोड़ना है, तो उस, वो पूरा जोड़ने का काम कौन करेगा? Connective tissue.
बॉडी में क्या होता है, ये ढांचा लगा होता है जिससे बॉडी को एक शेप मिलता है, एक पोस्चर मिलता है, हम बॉडी मूवमेंट्स परफॉर्म कर पाते हैं। इनफैक्ट प्लस ये जो स्केलेटन होता है ना बेटा, ये हमारे बॉडी के कुछ जो इंटरनल जो डेलिकेट ऑर्गन्स है ना, उनको भी प्रोटेक्ट करने का काम करता है। कैसे? ये आपको बेटा रिब्स दिख रही है, ये ये रिब्स दिख रही है, ये पूरा मिलकर के पता है बेटा क्या बनता है, ये बनता है रिब केज। केज का मतलब समझते हो? केज का मतलब समझते हो? केज का मतलब होता है पिंजरा। जैसे कुछ लोग नहीं पक्षियों को पिंजरे में रख देते हैं, वो वाला पिंजरा केज। तो यहाँ पर बेटा पता है क्या बनता है अपने थोड़ा ऐसे कैविटी में रिब केज बनता है। कैसे बनता है देखो, आगे यहाँ पे, यहाँ पर होती है बेटा एक हड्डी जिसको अपन बोलते हैं स्टर्नम। क्या बोलते हैं? स्टर्नम। ये डायग्राम उतना बड़ा नहीं हो पाएगा वरना तुमको मैं इसी में दिखा देती। तो बेटा यहाँ पर एक हड्डी होती है स्टर्नम, ऐसे चपटी सी बोन होती है, इसको ब्रेस्ट बोन भी बोलते हैं, ठीक है। और पीछे के साइड क्या होती है, पीछे के साइड अपनी रीढ़ की हड्डी होती है, बोले तो वर्टिब्रल कॉलम होती है, ठीक है। तो आगे क्या है, स्टर्नम है, बहुत लंबी नहीं होती है। वर्टिब्रल कॉलम बेटा लंबी होती है, स्टर्नम इतनी लंबी नहीं होती, ठीक है। स्टर्नम छोटी सी बोन होती है, ठीक है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या है, स्टर्नम है, पीछे क्या है, वर्टिब्रल कॉलम है, और साइड में क्या लगी होती है, रिब्स लगी होती हैं। तो जो अपनी रिब्स होती हैं बेटा वो आगे की तरफ जुड़ती हैं इस स्टर्नम से और पीछे की तरफ जुड़ती हैं वर्टिब्रल कॉलम से। जैसे कि आगे स्टर्नम है और पीछे पीछे यहाँ पर बेटा क्या होगी, वो वर्टिब्रल कॉलम होगी, ऐसे वर्टिब्रल पीछे क्या होगी, कॉलम होगी बेटा, ठीक है। तो देखो अपनी जो रिब्स होती हैं वो कैसे जुड़ती हैं, आगे की तरफ स्टर्नम से ऐसे और पीछे की तरफ वर्टिब्रल कॉलम से, ये तो एक ऐसा बेटा पिंजरा बन जाता है, रिब केज बन जाता है। ये दिख रहा है तुमको, ये ये पूरा क्या है बेटा, रिब केज है कि आगे स्टर्नम, पीछे वर्टिब्रल कॉलम और साइड में क्या होती है, रिब्स। तो रिब्स जो है आगे की तरफ जुड़ती हैं स्टर्नम से और पीछे की तरफ जुड़ती हैं वर्टिब्रल कॉलम से। तो ये पूरा बन जाता है यहां से लेकर के यहां तक रिब केज, जिसमें कि अपने दोनों फेफड़े यानी कि लंग्स और हार्ट सिचुएटेड होता है। भाई पिंजरा तो बन गया, पिंजरे के अंदर कौन रहेगा, अपने मोस्ट डेलिकेट ऑर्गन्स जैसे कि हार्ट, लंग्स, वो सब कहाँ होता है बेटा, इस पिंजरे के अंदर, इस रिब केज के अंदर ही होते हैं। तो प्रोटेक्शन भी तो हुआ कि नहीं हुआ? तो बॉडी को सपोर्ट करना मतलब वही कनेक्शन करना कि हाँ हड्डी को हड्डी से जोड़ना, मसल्स को हड्डी से जोड़ना, ठीक है, कनेक्शन का काम हो रहा है। उसके अलावा बॉडी को सपोर्ट मिल रहा है connective tissue की मदद से, प्रोटेक्शन भी कर रहा है ये connective tissue डेलिकेट ऑर्गन्स की। उसके अलावा बेटा ये भी सुनो, कुछ जो अपने और डेलिकेट ऑर्गन्स होते हैं ना, जैसे कि अपनी आई बॉल्स हो गई हैं, अपनी किडनीज हो गई हैं, उनके अराउंड बेटा एक प्रोटेक्टिव कवरिंग भी कौन करता है, connective tissue ही करता है। तो डिफरेंट ऑर्गन्स को, डिफरेंट tissues को आपस में कनेक्ट करना, बॉडी में सब्सटेंसेस के ट्रांसपोर्ट में हेल्प करना, जैसे कि अपन ने खाना खाया, इंटेस्टाइन में जो है ना तुमने रोटी खाई थी मतलब, तो रोटी क्या हो गई तुम्हारी स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट हो गई, उसका जो कार्ब्स है वो ग्लूकोज में टूट गया। अब वो जो ग्लूकोज है बेटा तुम्हारे बॉडी सेल्स को कैसे मिलेगा, तो ब्लड बोलेगा कि सुनो मैं तो जा ही रहा हूँ डिफरेंट बॉडी सेल्स के पास, तो मैं इंटेस्टाइन से क्या करूँगा, लेकर के उस ग्लूकोज को डिफरेंट बॉडी सेल्स तक भी पहुँचा दूंगा। मतलब कि ना सिर्फ गैसेस बल्कि जो ग्लूकोज है, जो न्यूट्रिएंट है बेटा, वो भी बॉडी सेल्स को कैसे मिल रहे हैं, ब्लड के कारण ही मिल पा रहे हैं। तो ब्लड क्या है, Connective Tissue ही तो है। तो बॉडी में सब्सटेंसेस का जो ट्रांसपोर्ट होता है बेटा, उसके लिए भी कौन हेल्पफुल होता है, Connective Tissue. बॉडी के जो डेलिकेट ऑर्गन्स होते हैं, जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं, उनकी प्रोटेक्शन का काम भी किसका होता है, Connective Tissue का ही होता है। बॉडी में जो फैट्स होते हैं उनको स्टोर करने का काम किसका होता है, Connective Tissue का ही होता है। मैं आपसे कह रही हूँ ना बेटा कि जितने तुम इसके आ, मतलब तारीफें करोगे उतना कम, मतलब इसके बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, बहुत सारे होते हैं, इसलिए एक लाइन में यहाँ पर लिखने से काम नहीं चलेगा, समझना पड़ेगा, कहानी पढ़नी पड़ेगी इसकी पूरी, तब जाकर के तुमको चीज़ें समझ में आएंगी। तो समझने के लिए तैयार हो मेरे बच्चों? चलो शुरू करते हैं, आ जाओ। Connective Tissue की कहानी। सबसे पहली बात, अगर तुम पूछोगे कि मैम हमारी बॉडी में, मतलब कि एनिमल बॉडी में मोस्ट अबंडेंट टिश्यू कौन सा होता है, मतलब कि एक ऐसा टिश्यू जो बॉडी में सबसे ज़्यादा अमाउंट में पाया जाए। भाई चार तरह के अपन ने मतलब Animal Tissues देखे हैं ना, आखिरी टाइप पढ़ रहे हैं, है ना। तो तुम पूछोगे कि मैम उन, उन चारों ही टाइप्स ऑफ Animal Tissues में से बताइए कि कौन सा ऐसा टिश्यू है जो बॉडी में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, सबसे ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है। तो बेटा मेरा जवाब होगा Connective Tissue. तुम अगर एक एनिमल की बॉडी को अंदर से खोल के देखोगे ना तो तुमको पता चलेगा कि यार इसकी बॉडी में तो सबसे ज़्यादा कौन सा Animal Tissue है, Connective Tissue ही है, यानी कि मोस्ट अबंडेंट टिश्यू है ये। लिख दूं मैं यहाँ पर मोस्ट अबंडेंट टिश्यू। उसके अलावा अगर मोस्ट अबंडेंट टिश्यू है, यानी कि सबसे ज़्यादा अमाउंट में यही वाला यदि टिश्यू पाया जा रहा है हमारी बॉडी में, तो जाहिर सी बात है बेटा ये पूरी बॉडी में फैला रहेगा। मतलब ऐसा नहीं होता कि तुम बोलोगे कि मैम सबसे अबंडेंट टिश्यू तो हमारी बॉडी में यही है, तो बॉडी के किसी एक कोने में क्या होगा, ये पाया जाएगा कि मैम देखो ये अपना ये हाथ है, ये अपना ये कंधा है, तो पूरा का पूरा जो Connective Tissue है यही शोल्डर पर पाया जाएगा। ऐसा नहीं होगा बेटा, बॉडी के किसी एक पार्ट में ये कॉन्सेंट्रेटेड नहीं रहेगा। जब हम खुद ही बोल रहे हैं कि सबसे ज्यादा यही टिश्यू पाया जाता है पूरी बॉडी में, इसका मतलब क्या कि ये पूरी बॉडी में पाया जाएगा, फैला रहेगा पूरी बॉडी में, है कि नहीं? तो इसको मैं लिख सकती हूँ कि ये वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है हमारी बॉडी में, वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड।
कि मोस्ट अबंडेंट टिश्यू है, सबसे ज़्यादा अमाउंट में पाया जाएगा ये हमारी बॉडी में और पूरी बॉडी में फैला रहेगा, वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड टिश्यू है ये हमारी बॉडी का, ठीक है। उसके अलावा फंक्शंस तो जैसे कि, अ, जो मैंने बताए हैं और भी अपन आगे पढ़ेंगे, उसके बारे में अपन बाद में बात करेंगे, लेकिन हाँ जो अभी तक इतनी देर से जो तुम लोगों को मैं समझा रही थी, आई होप तुम्हारे दिमाग में वो कुछ ना कुछ तो गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो बेटा, एक बहुत ही ज़रूरी बात मैं तुम्हें समझा रही हूँ, यहाँ पर समझा देती हूँ। इसके कंपोनेंट्स की बात करते हैं कि जब भी तुम Connective Tissue को पढ़ोगे बेटा, तो मैं सबसे पहले, मतलब जो भी तुम टाइप ऑफ Connective Tissue पढ़ो, तुम सबसे पहले ये देखोगे कि वो जो टाइप ऑफ Connective Tissue है उसके अंदर तुम्हें क्या मिलेगा। मतलब कि यहाँ पर Connective Tissue के जो कंपोनेंट्स होते हैं बेटा, वो कंपोनेंट्स जिनसे कि मिल करके बनता है Connective Tissue, वो बहुत ज़रूरी है। तो अब यहाँ पर तुमको मैं पढ़ाती हूँ components of connective tissue. Components of connective tissue यानी कि वो चीजें, वो कंपोनेंट्स जो मिल करके Connective Tissue को बनाते हैं। ध्यान दो यहाँ पर, एक कंपोनेंट होता है इसका मैट्रिक्स, मैट्रिक्स या आप इसको ग्राउंड सब्सटेंस भी बोल सकते हो, ग्राउंड सब्सटेंस भी बोल सकते हो, मैट्रिक्स और you can say ground substance. दूसरा कंपोनेंट होता है इसका फाइबर्स, मतलब धागे, और तीसरा कंपोनेंट होता है सेल्स। यानी कि आप कोई भी Connective Tissue देखोगे, मतलब कोई सा भी टाइप ऑफ Connective Tissue देखोगे बेटा, तो तुमको वो Connective Tissue ये तीन चीजों का बना हुआ दिखेगा। सबसे पहले उसका मैट्रिक्स यानी कि ग्राउंड सब्सटेंस, दूसरा फाइबर्स, और तीसरा कंपोनेंट क्या होते हैं, सेल्स होते हैं। समझे? अब बोल तो दिया, लिख भी दिया, लेकिन रिलेट नहीं कर पा रहे होंगे कि मैम मतलब कुछ पल्ले नहीं पड़ा। आ, एक एग्जाम्पल देती हूँ मैं तुम्हें, समझ में आएगा, ठीक है। कभी पिज़्ज़ा खाया है? अब ये मत बोलना कि मैम कैसी बात कर दी आपने, अच्छा खासा पढ़ाई का मूड था, कहाँ से कहाँ आपने पिज़्ज़ा का नाम ले दिया, अब पिज़्ज़ा खाने का मन कर गया, मैम रहने दो हम पिज़्ज़ा ही खा लेते हैं। नहीं, पिज़्ज़ा नहीं खाना है बेटा। आ, जो एग्जाम्पल दे रही हूँ उसको समझने की कोशिश करना। जब अपन पिज़्ज़ा खाते हैं तो मतलब खा लेना, मैं मना नहीं कर रही हूँ, लेकिन पहले पढ़ लो, ठीक है। जब अपन पिज़्ज़ा खाते हैं तो बेटा पिज़्ज़ा में रहता क्या है?
एक होता है पिज्जा बेस, मैदे का बनता है, ठीक है, उसके ऊपर लगा होता है एक किलो चीज, ये लगा दिया एक किलो चीज, ठीक है। और फिर हेल्दी बनाने के लिए क्या करते हैं, उसमें जो है दो तीन सब्जियां डाल देते हैं। ये देखो, ये रेड कैप्सिकम हो गई, ये ग्रीन कैप्सिकम हो गई, ग्रीन तुमको ग्रीन दिख ही नहीं रही होगी, रुक जाओ, ये ग्रीन कैप्सिकम हो गई, हरी हरी शिमला मिर्च, ठीक है। और क्योंकि ऑलिव्स महंगे होते हैं तो दो तीन यहाँ पर देखो ऑलिव्स भी डाल देते हैं, ठीक है, ये ऑलिव्स भी डाल देते हैं लाइक दिस। ये होता है कि नहीं होता? तो एक बेस होता है ना बेटा, जिसके ऊपर तुम ये सब चीजें रखोगे। अगर मैं तुम्हें बोलूं कि बेटा मैं पिज्जा बेस ही तुमको नहीं दे रही हूँ, मतलब तुमको मैं मैदा ही नहीं दे रही हूँ, मैं तुमको पिज्जा बेस ही नहीं दे रही हूँ, बना लो पिज्जा, तो तुम बोलोगे कि मैम फिर चीज़ और सब्जियों को ऐसे ही चबा लेते हैं ना, ऐसे ही खा लेते हैं। अगर आप बेस नहीं दोगी, पिज्जा बेस नहीं दोगी, तो हम बाकी का सामान कहाँ डालेंगे, ऑरिगेनो कहाँ डालेंगे, चिली फ्लेक्स कहाँ डालेंगे, ये दो तीन सब्जियाँ कहाँ डालेंगे, चीज़ किसके ऊपर डाल करके खाएंगे मैम जब मैदा ही नहीं होगा। एग्जैक्टली, यानी कि एक बेस ज़रूरी होता है कि नहीं होता? जैसे कि मम्मी घर में खीर बनाती है, हाँ खीर का एग्जाम्पल और सही है, जैसे कि मम्मी घर में वो आ, चावल नहीं, उसकी सेवई की खीर होती है ना, सेवई की खीर मम्मी ने वो बनाई है। अब अगर तुम मम्मी से बोलो कि मम्मी देखो ऐसा है, हम आपको दूध नहीं ला करके देंगे, कोई दूध नहीं, कोई क्रीम नहीं, कुछ भी नहीं, आप जो है ना ऐसी सेवियाँ सेवैयाँ बना लो, तो मम्मी बोलेंगी पगला गए हो क्या, बिना दूध के सेवैयाँ कैसी बनेगी? क्यों? क्योंकि सेवैयाँ के लिए दूध क्या होता है बेटा, एक बेस होता है जिसको मम्मी उबालती हैं, थोड़ा सा थिक करती हैं, फिर उसमें सेवैयाँ डालती हैं, फिर उसमें ड्राई फ्रूट्स डालती हैं, शुगर डालती हैं, तब जा कर के आपकी खीर रेडी होती है। तो बिना बेस के पिज़्ज़ा नहीं बन सकता, बिना दूध के बेटा कोई भी खीर, कोई भी सेवैयाँ नहीं बन सकती। क्यों? क्योंकि वो दूध क्या है, वहाँ पर एक बेस है। जब तक दूध नहीं होगा तुम्हारी सेवैयाँ नहीं मतलब बन पाएंगी। कहाँ डालोगे सेवैयों को, कहाँ डालोगे ड्राई फ्रूट्स को, कहाँ डालोगे शक्कर को? एक काम करो ऐसे ही जो है ना मिक्स करके खा लो, ऐसा होता है क्या? नहीं। तो एक बेस ज़रूरी है कि नहीं? मैंने क्या बोला, Connective Tissue में फाइबर्स होते हैं, सेल्स होते हैं, लेकिन बेटा ये जो मैट्रिक्स है ना, ये जो ग्राउंड सब्सटेंस है, ये बहुत ज़रूरी है। आप ये समझ लो कि जो काम पिज़्ज़ा में पिज़्ज़ा बेस का होता है, जो काम सेवैया की खीर में दूध का होता है, वही काम Connective Tissue में मैट्रिक्स या फिर उसके ग्राउंड सब्सटेंस का होता है कि यदि ये नहीं होगा तो फाइबर्स और सेल्स कहाँ पाए जाएंगे, हवा में उचकाए फिरेंगे क्या? नहीं। तो एक बेस होना चाहिए जिसके ऊपर तुम्हारे फाइबर्स आ पाएंगे, जिसके ऊपर सेल्स आ पाएंगे। तो वो बेस क्या होता है, मैट्रिक्स या फिर ग्राउंड सब्सटेंस।
अब बात आई समझ में, क्योंकि देखो ऐसे है कि जब तक अपन रियल लाइफ एग्जाम्पल से रिलेट नहीं करेंगे ना, पढ़ाई एक बोझ बन के रह जाती है कि मैम ठीक है आपने लिख दिया, आपने पढ़ा दिया तो हम मान लेते हैं, बाकी समझ में तो हमें नहीं आया है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। तो इसीलिए एग्जाम्पल दिया है कि जब भी Connective Tissue के बारे में ये वाला पॉइंट याद ना आ रहा हो तो याद कर लेना किसको, सेवैया की खीर को, कि मैम ने कहा था कि सेवैया की खीर में दूध होता है, उसमें मम्मी शक्कर डाल करके उसको थिक करती हैं, फिर उसमें सेवैयाँ डलती हैं, फिर उसमें ड्राई फ्रूट्स डलते हैं। तो वैसे ही Connective Tissue में क्या होता है, एक बेस होता है जिसको अपन बोलते हैं उसका मैट्रिक्स, यानी कि ग्राउंड सब्सटेंस, और फिर उसी के अंदर डाले जाते हैं क्या, फाइबर्स, और उसी के अंदर डाले जाते हैं क्या, सेल्स। सॉर्टेड। चलो अब ये जो मैट्रिक्स है बेटा, जो कि मैंने बताया कि सवैया की खीर में दूध के बराबर है, आ, कुछ वैसे तो ये जेली लाइक होता है, जेल लाइक, जैसे कि वो नहीं आ, अरे एलोवेरा जेल तुमने देखा होगा ना, एलो एलोवेरा प्लांट सबके घर में होते हैं, ठीक है। तो उस प्लांट की जो लीफ होती है, कभी तुम उसको ऐसे काट करके देखना, उसमें से ऐसा जेली लाइक सब्सटेंस पदार्थ जो है वो ऐसा निकलेगा। वो बेटा क्या होता है, वो एलोवेरा जेली होता है। कुछ लोग उसको अपने बालों में भी लगाते हैं, ठीक है। तो वो जो जेली लाइक टेक्सचर होता है ना बेटा, कुछ वैसा ही टेक्सचर होता है इस मैट्रिक्स का, ग्राउंड सब्सटेंस का, आ, कुछ क्या बोलते हैं Connective Tissue में। कुछ क्यों बोला, क्योंकि कुछ Connective Tissue ऐसे भी होते हैं जिसमें कि ये जो मैट्रिक्स है ना बेटा, ये थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। कहने का मतलब ये है इन शॉर्ट कि ये जो मैट्रिक्स है, ये जो ग्राउंड टिश्यू है, ग्राउंड टिश्यू नहीं, ग्राउंड सब्सटेंस जो है Connective Tissue का, ये रहेगा तो हर Connective Tissue में, लेकिन आ, कभी जेल जेली लाइक फॉर्म में होगा या कभी एकदम सॉलिड बन जाएगा। कभी एकदम जेली लाइक रहेगा, कभी एकदम सॉलिड बन जाएगा, बट रहेगा तो ये हर Connective Tissue में, क्योंकि आप खीर कोई सी भी बनाओगे बेटा, चाहे मखाने की, चाहे वो साबूदाने की, चाहे चावल की, चाहे सेवई, कुछ भी बनाओगे तो दूध तो डलेगा ना, तो ये रहेगा तो हर टाइप ऑफ Connective Tissue में। इसका जो टेक्सचर है वो कभी-कभी चेंज हो जाता है, कभी सॉलिडिफाई हो जाता है, कभी जेल लाइक हो जाता है, वो डिपेंड करता है कि Connective Tissue आगे आगे करने क्या वाला है उस हिसाब से, ठीक है। फिर इसके बाद में बेटा हम बात करते हैं फाइबर्स की। तो देखो यहाँ पर तुमको दो तरह के फाइबर्स देखने को मिलते हैं। आ, मैं ना ऊपर लिख देती हूँ यहाँ पर, ठीक है। फाइबर्स यहाँ पर तुमको दो तरह के देखने को मिलते हैं। कौन कौन से होते हैं वो फाइबर्स, यहाँ देखो बेटा, एक होते हैं collagen fibres, white collagen fibres, और एक होते हैं yellow elastin fibres, yellow sorry elastic fibres, not elastin, elastic fibres.
ठीक है, तो ये दो तरह के फाइबर्स तुमको देखने को मिलते हैं बेटा Connective Tissue में। एक होते हैं व्हाइट कोलेजन फाइबर्स और एक होते हैं yellow elastic fibres. Collagen fibres मतलब देखा जाए तो दोनों ही किसके बने होते हैं बेटा, प्रोटीन्स के। मतलब जो फाइबर्स है ना, ये दोनों बने होते हैं प्रोटीन्स के, लेकिन अलग अलग प्रोटीन्स के। जो व्हाइट कोलेजन फाइबर्स हैं वो बने होते हैं कोलेजन प्रोटीन से, कोलेजन प्रोटीन से, और ये जो येलो इलास्टिक फाइबर्स हैं ये बने होते हैं इलास्टिन प्रोटीन्स के। किसके? इलास्टिन प्रोटीन के। अब देखो नाम से ही समझ में आ रहा है कि इलास्टिन प्रोटीन के ये इलास्टिक फाइबर्स बने होंगे, है ना। तो ये इलास्टिक फाइबर्स करेंगे क्या, Connective Tissue को एक इलास्टिसिटी प्रोवाइड करेंगे ना भाई, नाम से ही समझ में आ रहा है ना बेटा, ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है। इलास्टिन प्रोटीन से बने होते हैं ये इलास्टिक फाइबर्स, तो ये जिस भी Connective Tissue में पाए जाएंगे वहां पर ये क्या करेंगे, टिश्यू को इलास्टिसिटी देंगे। तो ये पॉइंट भी मैं लिख देती हूँ कि दे प्रोवाइड इलास्टिसिटी। ये फाइबर्स क्या करते हैं, इलास्टिसिटी प्रोवाइड करते हैं, इलास्टिसिटी, ठीक है। लेकिन ये जो व्हाइट कोलेजन फाइबर्स हैं बेटा, चलो इनके तो आपने नाम से समझ लिया कि हाँ ये क्या करेंगे, इलास्टिसिटी प्रोवाइड करेंगे। ये क्या करेंगे, व्हाइट कोलेजन फाइबर्स, ये तो बने होते हैं कोलेजन प्रोटीन्स के। तो ये फाइबर्स क्या करते हैं बेटा, ये फाइबर्स ना इलास्टिसिटी नहीं, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं, बट हाँ Connective Tissue को स्ट्रेंथ जरूर प्रोवाइड करते हैं। जो इलास्टिक फाइबर्स होते हैं ना, वो तो Connective Tissue को इलास्टिसिटी एंड फ्लेक्सिबिलिटी, मैं फ्लेक्सिबिलिटी भी लिख देती हूँ, एंड फ्लेक्सिबिलिटी भी, फ्लेक्सिबिलिटी मिला गया, हाँ। तो ये जो tissues होते हैं, ये जो फाइबर्स होते हैं, ये Connective Tissue को इलास्टिसिटी एंड फ्लेक्सिबिलिटी दोनों ही प्रोवाइड करते हैं, इलास्टिक फाइबर्स। लेकिन ये जो कोलेजन फाइबर्स होते हैं ये क्या करते हैं बेटा, ये स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, प्रोवाइड स्ट्रेंथ, इलास्टिसिटी नहीं, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं, बट स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। इतना क्लियर हुआ? चल ये हो गई फाइबर्स की बात। अब हम बात करते हैं सेल्स की बात। तो बेटा देखो यहाँ पर ना दो तीन तरह के सेल्स पाए जाते हैं, मतलब देखो दो तीन नहीं, चार पांच तरह के सेल्स पाए जाते हैं, बट सारे सेल्स तुम्हारे सिलेबस में नहीं है। तुम्हारी एनसीईआरटी बुक में एक डायग्राम है और उस डायग्राम में जो है कुछ सेल्स मेंशन्ड हैं, तो उनके बारे में जरूर बता देती हूँ। तीन तरह के सेल्स पाए जाते हैं मुन्नो, कौन सा कलर लें, चलो एक होते हैं फाइब्रोब्लास्ट, ये आपकी एनसीईआरटी बुक के डायग्राम में दिया हुआ है बेटा, इसलिए पढ़ाना पड़ रहा है। तीन तरह के सेल्स पाए जाते हैं, आ, मतलब तीन नहीं, कुछ तरह के, कुछ टाइप्स ऑफ सेल्स पाए जाते हैं, और उसमें से जो मैं पढ़ा रही हूँ बस उतना याद रख लेना। एक होता है फाइब्रो फाइब्रोब्लास्ट सेल्स, ये क्या करते हैं बेटा? देखो नाम से समझ में आ रहा है, फाइब्रोब्लास्ट सेल्स क्या करेंगे? अरे यही फाइबर्स बनाएंगे। ओफो, मैंने क्या बोला, Connective Tissue में तुमको ये तीन चीजें देखने को मिलेंगी। मैट्रिक्स, मैट्रिक्स में पड़े रहेंगे क्या? Fibres and cells. तो बेटा फाइबर्स कहाँ से आएंगे? कोई बनाएगा ना फाइबर्स को, कोई सेक्रीट करेगा फाइबर्स को। तो ये सेल्स होते हैं बेटा फाइब्रोब्लास्ट सेल्स, जो कि क्या करते हैं, फाइबर्स ही बनाते हैं। So they secrete fibres, secrete fibres, ठीक है। फिर एक होते हैं मास्ट सेल्स। अब मास्ट सेल का तुमको मैं फंक्शन बस इतना समझ लो कि जो मास्ट सेल्स होते हैं ना, ये इन्फ्लामेशन में मेजर रोल प्ले करते हैं। अब इन्फ्लामेशन क्या होता है, देखो जब भी तुम्हें कहीं चोट लगती है, जैसे तुम ऐसे धड़ाम से गिर गए, तुमने बोला मम्मी चोट लग गई, तो यहाँ पर अगर तुम्हें चोट लगी तो क्या होगा बेटा, पेन होगा, दर्द होगा, वो जगह लाल भी हो जाएगी, रेडनेस आ जाएगी, ठीक है, स्वेलिंग भी थोड़ी सी आ जाएगी ना, वो जगह ऐसे फूल सी जाएगी, तो पेन हो गया, वो जगह लाल भी हो गई, फूल भी गई, ठीक है, और वो थोड़ी जगह गर्म भी हो जाती है, है ना। जब जैसे कि किसी ने चाटा मारा तो जहाँ पे चाटा पड़ता है ऐसे गर्मा गर्म वो जगह हो जाती है, हो जाती है कि नहीं हो जाती है? मतलब कहने का मतलब ये बेटा कि वो जो पेन आ रहा है, वो जो रेडनेस आ रही है, वो जो स्वेलिंग आ रही है, वो जो थोड़ा सा गर्म हो रही है वो जगह, that is inflammation. तो उस इन्फ्लामेशन में ये मास्ट सेल्स रोल प्ले करते हैं। बस नाइन्थ के लेवल पर तो बस इतना ही पढ़ लो, ठीक है। फिर इसके बाद में एक और सेल्स आपके आपकी एनसीईआरटी के डायग्राम में दिए हुए हैं, and those are macrophages. Macrophages, देखो बेटा मैक्रो का मतलब होता है बड़ा, माइक्रो का मतलब छोटा, मैक्रो का मतलब बड़ा। और फेजेस वर्ड कहाँ से आया? क्योंकि ये जो सेल्स होते हैं ना, ये करते हैं फेगोसाइटोसिस। अब ये मत बोलना कि मैम फेगोसाइटोसिस नहीं पढ़ा, बिल्कुल पढ़ा है बेटा। नाइन्थ में जो अपना पहला चैप्टर था सेल्स वाला, उसमें जब अपन अमीबा और क्या बोल रहे हैं, हाँ जब अपन अमीबा की बात कर रहे थे, है ना, जब अपन एक्सोसाइटोसिस पढ़ रहे थे, एंडोसाइटोसिस, एक्सोसाइटोसिस, है ना, तो उसमें वहां पर अपन ने बेटा फेगोसाइटोसिस भी पढ़ा था। फेगोसाइटोसिस में क्या होता है कि जैसे कि मान लो कि ये क्या है, कोई अ, अमीबा है। अमीबा क्या होता है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है, और ये क्या है, उसका खाना पड़ा हुआ है, तो क्या करेगा अमीबा, अमीबा अपने बॉडी से साइटोप्लाज्मिक प्रोजेक्शंस निकालेगा, जिनको अपन क्या बोलते हैं, नकली पैर, फॉल्स फीट, यानी कि सूडोपोडिया, लाइक दिस, ठीक है, लाइक दिस। ये बन गए अमीबा के दो लक, ल, लकड़े बोल रही हूँ, दो बन गए इसके क्या, नकली पैर, <laughs> फॉल्स फीट बन गए, सूडोपोडिया बन गए। अब ये क्या करेगा, इन्हीं फॉल्स फीट की मदद से अपने खाने को ऐसे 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 करके घेरेगा, और घेर करके क्या करेगा, उसको अपनी बॉडी के अंदर ले लेगा, लाइक दिस। ये देखो, ये अमीबा आ गया कहाँ, अमी सॉरी खाना आ गया कहाँ, अमीबा की बॉडी के अंदर। अब क्या होगा, डाइजेस्टिव एंजाइम्स आएंगे और आकर के इस खाने को कर देंगे डाइजेस्ट। इसको अपन बोलते हैं क्या बेटा, फैगोसाइटोसिस। तो ये जो मैक्रोफेजेस होते हैं ना, ये सेल्स बेटा बड़े बड़े सेल्स होते हैं और ये क्या करते हैं, ये करते हैं फैगोसाइटोसिस। यानी कि बॉडी में कोई भी एरा गैरा नत्थू खैरा आ गया, ब्लड में कोई भी फॉरेन पैथोजन आ गया, जर्म आ गया, आ, क्या बोलते हैं, इन्फेक्शन कॉज करने के लिए, तो ये मैक्रोफेजेस पता है क्या करेंगे, ये बोलेंगे आओ बेटा आओ, तुम्हें तुम इधर आओ, हम तुम्हारा फेगोसाइटोसिस करके तुम्हारी बैंड बजा देते हैं, तुम्हारी ऐसी की तैसी कर देते हैं। तो लिटरली बेटा यही होता है कि ये मैक्रोफेजेस फेगोसाइटोसिस कर करके कर करके जो भी आया है फॉरेन एजेंट उसको अंदर लेते हैं सेल के अंदर और उसको वहीं के वहीं मार डालते हैं। यानी कि बेसिकली ये इम्यूनिटी प्रोवाइड करने में हेल्प करते हैं। कौन? मैक्रोफेजेस, ठीक है। तो ये और भी तरह के सेल्स होते हैं, बट तुम्हारी एनसीईआरटी में इतना ही लिखा हुआ है और नाइन्थ के लेवल पर बेटा इतना ही इनफ है तुम्हारे लिए। तो ये तीन तरह के cells, macrophages, mast cells and fibroblast, ये तुमको पता होने चाहिए, ठीक है। आ, उसके अलावा ये जो मैट्रिक्स है, ये जो ग्राउंड सब्सटेंस है बेटा, इसके बारे में बस इतना समझ लो कि हाँ ये कुछ म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स यानी कि शुगर, टाइप्स ऑफ शुगर होती हैं बेटा, उससे जो है ये मैट्रिक्स या ग्राउंड सब्सटेंस बना होता है, दैट्स इट, ठीक है। तो अब तक अपन ने क्या क्या पढ़ लिया, मोस्ट अबंडेंट टिश्यू है, बॉडी में वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, एक connective tissue के ये तीन कंपोनेंट्स होते हैं, मैट्रिक्स, फाइबर्स, मतलब मैट्रिक्स में पड़े होते हैं फाइबर्स और मैट्रिक्स में पड़े होते हैं सेल्स। सेल्स कौन से तीन तरह के होते हैं, देखो fibroblast, mast cells and macrophages. Fibres की यदि बात करें तो दो तरह के होते हैं, white collagen fibres and yellow elastic fibres. Collagen fibres बने होते हैं कोलेजन प्रोटीन के और ये करते क्या है, फाइबर्स connective tissue को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। येलो इलास्टिक फाइबर्स बने होते हैं इलास्टिन प्रोटीन के, आ, जो कि ये फाइबर्स क्या करते हैं, इलास्टिसिटी एंड फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं connective tissue को। ओके, अच्छा यहाँ पर जैसा कि तुमको मैंने बताया कि connective tissue, एक कोई भी connective tissue क्यों ना हो बेटा, उसके अंदर तुम्हें ये तीन उसके मेजर कंपोनेंट्स देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। आगे जाकर के जब हम बात करेंगे ब्लड, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ब्लड भी क्या है, एक तरह का connective tissue ही है, है ना। लेकिन जब आगे जब हम बात करेंगे बेटा ब्लड की ना, तो ब्लड में यहाँ पर तुमको एक एक्सेप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। ब्लड में तुमको मैट्रिक्स उसका दिखेगा, तुम्हें उसके सेल्स भी दिखेंगे, ब्लड सेल्स जिसको कि अपन आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स वगैरह कहते हैं, बट वहां पर एज सच तुम्हें फाइबर्स बनते हुए नहीं दिखेंगे, ठीक है। आ, लेकिन ऐसा नहीं कि ब्लड में भी कभी फाइबर्स नहीं बनते हैं, बनते हैं, लेकिन वो अलग एक कहानी होती है। तो अभी के लिए तुम इतना मान के चलो कि हाँ connective tissue में तुमको ये तीन चीजें देखने को मिलेंगी, आगे आ, कुछ एक्सेप्शंस आएंगे तो उनको भी अपन देख लेंगे, ठीक है। चलो अब अपन आ जाओ बेटा बात करते हैं टाइप्स ऑफ connective tissue की। आ जाओ, टाइप्स ऑफ connective tissue तीन तरह के होते हैं, नहीं तीन, हाँ तीन तरीके के होते हैं। Loose connective tissue, dense connective tissue and specialized connective tissue. Loose connective tissue, dense connective tissue and specialized connective tissue. बेटा इन तीन ब्रॉड कैटेगरीज में हम अपने Connective Tissues को कैटेगराइज कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, अब लूज ये जो कैटेगरी है, आप बोलोगे कि मैम इसका नाम लूज क्यों पड़ा, कुछ और नहीं रख सकते थे क्या, मतलब मिस्टर मिसेस कुमारी बोल देते हैं, ये लूज क्यों बोल रहे हैं, ये डेंस क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि देखो बेटा होता ये है कि लूज Connective Tissue के जो फाइबर्स होते हैं, जो सेल्स होते हैं ना, they are loosely packed. Loosely packed मतलब स्पेसेस होती हैं अच्छी खासी सेल्स और फाइबर्स के बीच में, तो इसीलिए अपन क्या बोल देते हैं उस Connective Tissue को कि ये लूज Connective Tissue है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर तुमको एक लूज अरेंजमेंट देखने को मिलता है, एक लूज पैटर्न देखने को मिलता है बिटवीन, uh, फाइबर्स एंड सेल्स। तो यहाँ पर मैं लिख दूँ कि लूजली पैक्ड होते हैं, uh, cells and fibres, cells and fibres are loosely packed, इसलिए नाम ही क्या पड़ गया, loose connective tissue. Dense connective tissue में क्या होता है, जो, अ, सेल्स जो होते हैं, जो फाइबर्स होते हैं, वो डेंसली पैक्ड होते हैं, है ना, ऐसे एकदम पास पास होंगे। और in fact dense connective tissue में ना फाइबर्स ज़्यादा भी होते हैं, ज़्यादा होंगे और अच्छे पास पास होंगे, तो वो काफ़ी डेंस सिचुएशन। डेंस का मतलब पता है ना, डेंस मतलब घना, है ना, घना, जैसे अपन बोलते हैं ना कि घना जंगल है, तो घना जंगल कैसे है, तो जैसे कि ये जंगल है और इसमें बहुत सारे पेड़ हैं, और पेड़ भी कैसे हैं, ऐसे पास पास हैं। पेड़ भी कैसे बेटा, पेड़ बहुत सारे हैं, नंबर बहुत ज़्यादा है पेड़ों का और बहुत पास पास है, तो अपन क्या बोलेंगे उसको, घना जंगल बोलेंगे, डेंस फॉरेस्ट बोलेंगे ना। तो वैसे ही डेंस Connective Tissue क्या होता है कि इसमें फाइबर्स बहुत सारे होते हैं एंड सेल्स एंड फाइबर्स क्या होते हैं, एकदम डेंसली पैक्ड होते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ कि cells and fibres are densely packed, ठीक है। इनको मारो गोली, देखो यहाँ अब अपन फर्दर इनके भी types पढ़ते हैं। जो लूज Connective Tissue है बेटा, इसके दो types होते हैं। एक होता है एरियोलर, स्पेलिंग देख लो जरा मेरी, एरियोलर Connective Tissue, और एक होता है एडिपोज Connective Tissue. क्लासिफिकेशन समझ लो बेटा, आधी चीजें तो यहीं से क्लियर हो जाती हैं।
connective tissue, ठीक है। तो लूज कनेक्टिव, सॉरी लूज, हाँ लूज connective tissue की दो और कैटेगरीज होती हैं, एक होता है एरियोलर टिश्यू और एक होता है एडिपोज connective tissue. फिर इसके बाद में जो डेंस connective tissue है इसकी भी दो और कैटेगरीज होती हैं, दो और टाइप्स होते हैं। कौन कौन से? एक होता है डेंस रेगुलर connective tissue और एक होता है डेंस इर्रेगुलर connective tissue. मैंने क्या बोला, क्लासिफिकेशन को यदि तुम एकदम केयरफुली पढ़ लोगे ना तो तुम्हें आधे से ज़्यादा चीज़ें तो यहीं क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो डेंस connective tissue में हमने बोला कि सेल्स एंड फाइबर्स क्या होते हैं, they are densely packed, number भी ज़्यादा होता है फाइबर्स को, वो आ, बहुत डेंसली पैक्ड होते हैं, ठीक है। तो उस टिश्यू का नाम ही क्या पड़ गया, डेंस connective tissue. इसके भी दो टाइप्स होते हैं, regular and irregular. Regular dense connective tissue में क्या होगा कि फाइबर्स ज़्यादा होंगे, दे आर डेंसली पैक्ड, लेकिन एक रेगुलर पैटर्न में, कि देखो जैसे कि ये फाइबर्स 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 हैं और यहाँ पर क्या है, सेल्स हैं सेल्स हैं सेल्स हैं, है ना। तो एक आपको एक रेगुलर पैटर्न देखने को मिल रहा है। इररेगुलर में क्या होगा कि फाइबर ज़्यादा होंगे, सेल्स ज़्यादा होंगे, क्लोजली वो पैक्ड भी होंगे, बट कोई रेगुलर उनका अरेंजमेंट नहीं होता है। ये फाइबर्स देखो यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, ठीक है, सेल्स भी यहाँ हैं, यहाँ है, यहाँ है। तो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर भी फाइबर्स हैं, सेल्स हैं, यहाँ पर भी हैं, लेकिन यहाँ पर एक रेगुलर पैटर्न दिख रहा है, यहाँ पर इरेगुलर पैटर्न दिख रहा है। तो उस हिसाब से नाम क्या पड़ गया, dense regular connective tissue and dense irregular connective tissue, ठीक है। तो यहाँ पर अपन ने ऐसे लिख दिया है। अच्छा आप सुनो, जो बेटा डेंस रेगुलर connective tissue होता है ना, इसमें दो और tissues आते हैं। डेंस रेगुलर connective tissue की इस कैटेगरी में दो और tissues आते हैं, कौन से? टेंडन्स एंड लिगामेंट्स। कई बार आप लोगों ने कुछ लोगों को ऐसे बोलते हुए सुना होगा जिनको कभी ऐसा एक्सीडेंट हुआ या गिर विर गए हो, चोट लग गई हो, कि यार हमारे लिगामेंट टूट गए। एक टूटती है हड्डी और एक टूटते हैं लिगामेंट्स। ये क्या होते हैं लिगामेंट्स बेटा? ये actually regular dense connective tissue ही होते हैं। लिगामेंट्स क्या होते हैं? Dense sorry regular dense connective tissue ही होते हैं। और इनका काम क्या होता है? जब अपन पढ़ रहे थे ना, मसल्स को हड्डी से जोड़ना, हड्डी को हड्डी से जोड़ना, ये दोनों ही वो काम करते हैं। कैसे करते हैं, मतलब कौन क्या काम करता है एग्जैक्टली वो मैं आगे पढ़ाऊंगी, लेकिन अभी के लिए इतना समझ लो कि हाँ dense regular dense connective tissue की दो कैटेगरीज हो गई हैं, रेगुलर एंड इरेगुलर। रेगुलर में दोनों tissues आते हैं, टेंडन्स एंड लिगामेंट्स, ठीक है। इरेगुलर में ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, जितना अभी मैंने कहा था ना कि हाँ सेल्स एंड फाइबर्स क्या होते हैं, इरेगुलरली अरेंज्ड होते हैं, एंड दैट्स इनफ। इससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ाना है मुझे, ठीक है ना, मतलब आपको पढ़ना भी नहीं है, एटलीस्ट नाइन्थ के लेवल पर तो नहीं पढ़ना है। फिर इसके बाद में स्पेशलाइज्ड connective tissue में बेटा दो कैटेगरीज आती हैं। हाँ, दो कैटेगरीज कौन कौन सी आती हैं भाई? एक होता है स्केलेटल टिश्यू और एक होता है फ्लूइड टिश्यू। ठीक है, स्पेशलाइज्ड टिश्यू की दो और categories, skeletal tissue and fluid tissue. Skeletal tissue में आते हैं, कौन आते हैं भाई? स्केलेटल टिश्यू में आते हैं बच्चों cartilage and bones, cartilage and bones. और फ्लूइड टिश्यू में आते हैं blood and lymph, and lymph. तो स्पेशलाइज्ड connective tissue दो तरह के होते हैं, skeletal and fluid. Skeletal tissue में दो और tissues आते हैं, cartilage and bones. Fluid tissue में आते हैं ब्लड एंड लिम्फ। अब जाकर के बेटा क्या हुआ है, पूरा क्लासिफिकेशन आपका कंप्लीट हुआ है connective tissue का। एक बार फिर से सुन लो बेटा, connective tissues को हम ब्रॉडली डिवाइड कर सकते हैं तीन कैटेगरीज में, loose connective, dense connective and specialised connective tissue. Loose connective tissue में हम बोलते हैं कि सेल्स और जो फाइबर्स होते हैं दे आर लूजली पैक्ड, तो इसलिए उस टिश्यू का नाम ही वही पड़ गया। इसकी दो कैटेगरीज होती हैं, एक होती है एरियोलर connective tissue और दूसरी कैटेगरी होती है, दूसरा टिश्यू होता है adipose connective tissue. Then comes the dense connective tissue, यहाँ पर सेल्स एंड फाइबर्स ज्यादा होते हैं नंबर में और they are densely packed also. इसकी दो और कैटेगरीज होती हैं, regular and irregular. Regular dense connective tissue में जो फाइबर्स होते हैं, जो सेल्स होते हैं, वो एक रेगुलर पैटर्न में प्रेजेंट होते हैं और इरेगुलर कैटेगरी में क्या होता है कि जो फाइबर्स हैं वो इरेगुलर पैटर्न में होते हैं अरेंज्ड। ठीक है, तो डेंस रेगुलर connective tissue के दो, मतलब आप ये समझ लो कि डेंस रेगुलर connective tissue दो तरह के होते हैं, tendons and ligaments. Then comes the specialised connective tissue, इसकी दो और कैटेगरीज होती हैं, skeletal and fluid connective tissue. तो स्केलेटल connective tissue दो तरह के होते हैं, cartilage and bones. Then comes the fluid tissue जो कि दो तरह का होता है, ब्लड एंड लिम्फ। अब देखो आप बोलोगे कि मैम क्लासिफिकेशन ही इतना बड़ा है तो पढ़ने में तो दिक्कत हो जाएगी, मतलब बहुत टाइम लगेगा। नहीं, बहुत टाइम तो नहीं लगेगा, बट हाँ आ, क्योंकि connective tissue बड़ा है, कई सारे इसके types हैं, तो हम सारे types को एक साथ नहीं पढ़ेंगे। आ, ये जो है ना बेटा फ्लूइड टिश्यू, इसे हम कवर करेंगे हमारे अगले सेशन में। मतलब आज के सेशन में areolar, adipose, tendons, ligaments, cartilage and bones इतना पढ़ा दूंगी आज, और जो अगला सेशन होगा उसमें हम बात करेंगे ब्लड एंड लिम्फ की। ब्लड एंड लिम्फ मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ाऊंगी, क्योंकि ब्लड एंड लिम्फ के ऊपर बेटा आपको टेंथ में और डिटेल में पढ़ना होगा, तो इसीलिए थोड़ा बहुत डिटेल नाइन्थ में ही पढ़ते हुए चलो तो टेंथ में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो इस सेशन में जो है ना अपन बोन्स तक कर लेंगे, एरियोलर से लेकर के बोन्स तक। अगले सेशन में हम बात करेंगे फ्लूइड connective tissue की। ठीक है, चलो फिर शुरुआत करते हैं अपन किसके साथ बेटा, एरियोलर connective tissue के साथ, मतलब कि लूज connective tissue के साथ। आ जाओ अपन स्टार्ट करते हैं। लूज connective tissue बता चुकी हूं मैं कि सेल्स एंड फाइबर्स क्या होते हैं, लूजली पैक्ड होते हैं, इसलिए टिश्यू का नाम क्या पड़ गया, लूज connective tissue. ठीक है, अब इसके जो दो types होते हैं वो कौन कौन से होते हैं बेटा, areolar and adipose connective tissue. ठीक है, अब आ जाओ बात कर लेते हैं दोनों के ऊपर। एरियोलर connective tissue के बारे में तो क्या ही बोलें बेटा, इसका जो मैट्रिक्स होता है वो ऐसी जेल लाइक सा होता है, ठीक है, फाइबर्स पाए जाते हैं, वो जो सेल्स अपन ने पढ़े थे ना, मैक्रोफेजेस, फाइब्रोब्लास्ट, मास्ट सेल्स, वो सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, आ, अच्छा ये पाया कहाँ जाता है, तो बेटा ये हमारी स्किन के नीचे पाया जाता है। मतलब स्किन को मसल्स से जोड़ने का काम, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि connective tissue का होता है, याद करो, है ना। तो वो जो connective tissue जो हमारी स्किन और मसल्स को आपस में जोड़ रहा है वो कौन सा होता है connective tissue, एरियोलर। भाई अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम स्पेसिफाई कर रहे हैं कि ये क्या होगा, एरियोलर टिश्यू कहाँ पाया जाएगा, हमारी स्किन के नीचे पाया जाएगा। ठीक है, ये हमारी आ, <clears throat> आप बोल सकते हो कि स्किन के आ, नीचे पाया जाएगा। ठीक है, और ये करेगा क्या, स्किन को मसल से जोड़ने का काम करेगा। ओके, आ, उसके अलावा चलो यहाँ पर मैं आपको रीड करके ही बता देती हूँ ना। ये लो एरियोलर टिश्यू, ये क्या है, लूज connective tissue है, ये हो गया वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड। देखो इसका मैट्रिक्स कैसा होता है, ट्रांसपेरेंट सा होता है, जेली लाइक होता है, ठीक है, जिसमें कि बहुत सारे फाइबर्स होते हैं, वही सेल्स वगैरह होते हैं। दो तरह के फाइबर्स होते हैं, मतलब वही white collagen and yellow elastic fibres. ये प्रोटीन के बने होते हैं, कोलेजन प्रोटीन के, दे आर फॉर्म्ड, जो येलो इलास्टिक फाइबर है वो बने होते हैं इलास्टिन प्रोटीन्स के, है ना। फ्लेक्सिबिलिटी एंड इलास्टिसिटी यहाँ पर मिलेगी, और ये क्या प्रोवाइड करते हैं, ये प्रोवाइड करते हैं स्ट्रेंथ। ठीक है, तो वही है बेसिक एरियोलर connective tissue का कि अभी तक अपन ने जो भी पढ़ा ना connective tissue में, वो उसके ऊपर लिख दे, मतलब आप उसके लिए भी लिख सकते हो कि हाँ एरियोलर connective tissue है, तो उसमें उसका मैट्रिक्स होगा कैसा, जेल लाइक। आ जाओ यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, जेल लाइक मैट्रिक्स होगा, gel like matrix, cells present होंगे, fibroblast, mast cells, macrophages and all. उसके अलावा फाइबर्स भी पाए जाएंगे, फाइबर्स भी पाए जाएंगे, कौन से, yellow elastic and white collagen.
ठीक है, करता क्या है ये? स्किन को मसल से जोड़ने का काम करता है। आ जाओ और देखते हैं आगे और क्या लिखा हुआ है इसके बारे में खास। It fixes the skin with muscles, fill the spaces inside the organs, attaches the blood vessels and nerves with the surrounding tissue. हमारी बॉडी में आपको पता है बेटा कि नर्व्स होती हैं। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं, नर्व्स और ब्लड वेसल्स को एक ही मान लेते हैं। बेटा नर्व्स एंड ब्लड वेसल्स अलग अलग होते हैं, क्योंकि अपन नर्वस टिश्यू पढ़ चुके हैं तो अब आपको पता है कि नर्व्स क्या चीज़ होती है। उस समय भी मैंने आपको बताया था कि ब्लड वेसल्स एंड नर्व्स दोनों अलग अलग चीज़ें होती हैं। जैसे कि कई बार लोग ब्लड टेस्ट करवाने जाते हैं तो बोलते हैं कि आज ना ब्लड टेस्ट में दिक्कत हुई, क्यों? क्योंकि हमारी नस नहीं मिल रही थी। तो बेटा वो नस नहीं, वो एक्चुअली वो तुम्हारी ब्लड वेसल में भी वो तुम्हारे वेन ढूंढते हैं, वेन। ब्लड वेसल्स तीन तरह की होती है, याद करो अपने पढ़ लिया हुआ है, आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज, है ना। तो वो तुम्हारी बेटा कैपिलरी, कैपिलरी तुम्हारे वेन ढूंढते हैं तुम्हारा ब्लड निकालने के लिए, है ना, नस नहीं ढूंढते हैं, वो अलग चीज़ होती है। तो नर्व्स और जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो भी तो हमारी बॉडी में पाई जाती हैं, सराउंडिंग टिश्यू से कहीं ना कहीं जुड़ी होंगी ना बेटा, ऐसे हवा में तो नहीं तैरेंगी। तो हव, तो जो जोड़ने का काम है नर्व्स एंड ब्लड वेसल्स को उनके सराउंडिंग टिश्यू के साथ, वो कौन करता है? एरियोलर टिश्यू ही करता है। मतलब कि स्किन को मसल से जोड़ने का काम कौन करेगा? Areolar tissue. Blood vessels and nerves को सराउंडिंग टिश्यू के साथ जोड़ने का काम कौन करेगा? Areolar tissue. उसके अलावा fastens the peritoneum to the body wall and viscera. It is commonly called packaging tissue of the body. इसको पैकेजिंग टिश्यू बोलते हैं कि जहाँ you know organs के बीच में स्पेसेस नजर आएंगी वहां पर जाकर के ये पाया जाएगा ताकि उन स्पेसेस को ये भर दे। जैसे कि सपोज ये दो ऑर्गन है, ठीक है, इसके बीच में स्पेस है दोनों के बीच में, तो क्या होगा, ये जाकर के बढ़ जाएगा ताकि इनकी स्पेस जो है ना, इनके बीच की जो स्पेस है वो भर जाए। तो इसीलिए अपन इसको क्या बोलते हैं, पैकेजिंग टिश्यू बोलते हैं। तो बेटा सवाल आ सकता है कि कौन सा Connective Tissue है जिसको अपन बोलते हैं पैकेजिंग टिश्यू, तो लिख करके आना ये एरियोलर टिश्यू। ठीक है, आई बात समझ में? और इसके ऊपर भी सवाल बन जाता है कि बताओ कौन सा Connective Tissue है जो स्किन और मसल्स को आपस में फिक्स करता है, तो एरियोलर टिश्यू। प्लीज इतना आपको याद करके आना पड़ेगा। ये देखो यहाँ पर एक बहुत ही सुंदर सा डायग्राम, यहाँ पर मतलब डायग्राम नहीं फोटो आपको दिख रही होगी। हाँ, माइक्रोस्कोप से देखो बेटा आपको एरियोलर टिश्यू ऐसा नजर आएगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ देखो ये एक इंसान है बेटा, मान लो कि उसका हाथ है, ठीक है, हाथ है, तो हाथ की देखो ये ऐसी स्किन जो है ऐसे अलग कर दी गई है। ये पूरी जो स्किन थी ना बेटा वो ऐसी थी, ऐसे नहीं समझ में आएगा, देखो स्किन पूरी ऐसे कवर्ड थी, मतलब ये भाई हाथ के ऊपर तो स्किन होगी ना, तो ये पूरी ऐसी स्किन थी। स्किन को क्या करा, स्किन को ऐसे काटा, काट करके उसको ऐसे अलग कर दिया। ये देखो स्किन को ऐसे काट करके अलग कर दिया। तो जब हमने अलग करा तो ये देखो ये आपको दिख रहा है, ये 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 पूरा क्या है बेटा, देखो ये इसको काट के अलग कर दिया है, ये है एरियोलर टिश्यू। मैंने क्या बोला था कि स्किन के नीचे पाया जाता है क्या, Connective tissue जो स्किन को कनेक्ट करेगा मसल्स के साथ, तो वो कौन सा होता है? वो होता है एरियोलर टिश्यू। तो यहाँ पर देखो स्किन को काटा, उसको ऐसे थोड़ा सा अलग किया और नीचे देखो आपको क्या दिख रहा है, ये पूरा ये ये दिख रहा है एरियोलर टिश्यू। बाद में इस एरियोलर टिश्यू को भी क्या करा है देखो, इसे काट करके थोड़ा सा अलग करके यहाँ पर रखा हुआ है। आई बात समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। अच्छा ये थोड़ी सी हेडिंग गलत हो गई है बेटा, चलो कोई बात नहीं। हाँ, अब अपन बात करते हैं किसकी, नेक्स्ट अपनी एडिपोज टिश्यू की। एडिपोज टिश्यू के बारे में क्या ही बोले, एडिपोज टिश्यू में वही मैट्रिक्स होगा, फाइबर्स होंगे, वो सब तो हो गया है। मेन बात करते हैं अपन एडिपोज टिश्यू के सेल्स की। सेल्स को हम बोलते हैं एडिपोसाइट्स या फिर फैट सेल्स। क्या समझे? एरियोलर टिश्यू के बारे में जितना पढ़ाया उतना समझ में आ गया ना कि इसका जो मैट्रिक्स है वो जेल लाइक रहेगा, ठीक है, ये सारे सेल्स पाए जाएंगे मैट्रिक्स में, ये सारे फाइबर्स पाए जाएंगे मैट्रिक्स में। कहाँ कहाँ एरियोलर Connective Tissue पाया जाता है वो भी तुमको मैंने समझा दिया है, ठीक है। अब हम बात करते हैं second type of loose connective tissue की, जो कि है एडिपोज Connective Tissue. मेन होते हैं एडिपोज टिश्यू के सेल्स, क्योंकि सेल्स को अपन क्या बोलते हैं, एडिपोसाइट्स, या एडिपोसाइट्स का एक और नाम होता है क्या, फैट सेल्स। यानी कि एडिपोज टिश्यू के सेल्स को हम बोलते हैं फैट सेल्स। क्यों? क्योंकि जितना भी तुम बॉडी में अपने फैट इनटेक करते हो ना बेटा, वो एक्स्ट्रा फैट जा करके इसी टिश्यू के सेल्स में, यानी कि फैट सेल्स में जाकर के स्टोर होता है। तुमको पता है कि तुम्हारी बॉडी में फैट करता क्या है बेटा? बॉडी में जो फैट है ना, यहाँ पर ऊपर लिख देती हूँ, फैट देखा जाए तो शॉक अब्जॉर्ब करने का काम करता है, शॉक अब्जॉर्ब करने का काम करता है। जैसे कि मान लो कि तुम ऐसे मतलब गिर विर गए हो, ठीक है, अब इंसान ज़रूरी तो नहीं ना कि आराम से ऐसे धीरे से गिरे, वो फिल्मों में होता है कि स्लो मोशन में हीरो गिर रहा है धीरे धीरे धीरे, रियलिटी में क्या होता है अपन धड़ाम से ऐसे गिर जाते हैं, है ना। तो कहीं ना कहीं बेटा बॉडी को एक शॉक you know लगता है भाई, अंदर के जो ऑर्गन्स है बेटा, ऊपर तो चलो ठीक है आपकी मांसपेशियां हैं, आपकी स्किन है, आपकी हड्डियां हैं, स्केलेटन है, लेकिन और अंदर जाओगे तो बहुत ही डेलिकेट ऑर्गन्स होते हैं, अगर उनके ऊपर इस तरीके की चोट लगेगी बेटा तो वो तो हमेशा के लिए क्या होंगे, डैमेज हो जाएंगे, ठीक है। तो ये जो अपनी बॉडी में फैट होता है ये बेसिकली क्या करता है, शॉक अब्जॉर्ब करने का काम करता है कि मान लो कि आप लोग कभी ऐसे गिरे हैं, है ना, तो जो भी बॉडी को एक एकदम से शॉक लगा है, जर्क लगा है नीचे अचानक से गिरने पर, फैट क्या करता है उस पूरे शॉक को ऐसे अब्जॉर्ब कर लेता है ताकि वो शॉक आपके इंटरनल ऑर्गन्स के आ, मतलब इंटरनल ऑर्गन्स तक ना पहुंचे। अदरवाइज क्या होगा कि पता चला गिरे तो शॉक जो है पहुंच गया कहाँ, आपके किडनी तक, तो आपकी किडनी क्या करने लगी, फड़फड़ाने लग गई, लंग्स आपके फड़फड़ाने लग गए, हार्ट जो है ना बिल्कुल उचक गया कि बाप रे ये क्या हुआ। तो ऐसा नहीं होता, कितने भी ज़ोर से क्यों ना गिरे बेटा, इंटरनल ऑर्गन्स तक वो शॉक नहीं पहुंचता, क्योंकि हमारे बॉडी के पास क्या होती है, फैट की लेयर होती है, ठीक है, फैट की लेयर होती है, वो फैट की लेयर जो है हमारी स्किन के नीचे ही होती है। मेरी बात को समझो बेटा, स्किन के नीचे क्या होती है, एक फैट की लेयर होती है। वो फैट की लेयर किससे बनती है, इस एडिपोज टिश्यू से बनती है, और इसके सेल्स को अपन क्या बोलते हैं, एडिपोसाइट्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारी स्किन है, स्किन के नीचे क्या होगी, फैट की एक लेयर होगी जो किसकी बनेगी, एडिपोज टिश्यू की। इसके अपन सेल्स को क्या बोलेंगे, एडिपोसाइट्स। क्यों? क्योंकि इसके जो सेल्स होते हैं उनमें क्या होता है, फैट जा करके स्टोर हो जाता है। वो फैट करता क्या है, वो फैट शॉक अब्जॉर्ब करने का काम करता है, मतलब कि जो अपने स्किन के नीचे जो वो फैट की जो लेयर होती है, है ना, वो क्या करेगी, शॉक को अब्जॉर्ब करने का काम करेगी। उसके अलावा इंसुलेशन, इंसुलेशन आप सभी को पता है कि हम जो जानवर हैं बेटा, हम जो इंसान हैं, हम जो जानवर हैं, हम अपनी बॉडी का एक <clears throat> कांस्टेंट टेम्परेचर मेंटेन करके चलते हैं, है ना, 37 डिग्री सेल्सियस कि आप कहीं भी चले जाओ, आप चाहे अंटार्कटिका चले जाओ, आर्कटिक चले जाओ, या आप राजस्थान चले जाओ, या आप कितनी भी मतलब ठंडी कितनी भी गर्मी में चले जाओ, आपकी बॉडी का जो टेम्परेचर है बेटा वो उतना का उतना रहेगा, 37 का 37 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा। ऐसा नहीं होता कि अगर आप किसी ठंडी जगह गए हो, है ना, तो आपका जो बॉडी का टेम्परेचर है वो भी ज़ीरो डिग्री हो जाए, या अगर आप बहुत ही गर्मी वाली किसी जगह पे गए हो तो आपकी बॉडी का टेम्परेचर भी बढ़ करके 50 डिग्री सेल्सियस हो जाए, ऐसा नहीं होता। आपकी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो वैसा का वैसा मेंटेन रहता है, ठीक है। अब देखो होता क्या है कि मान लो कि तुम किसी ठंडी जगह गए हो, ठीक है, लेकिन अब क्योंकि बॉडी को जो उसका नॉर्मल टेम्परेचर है, जो कांस्टेंट टेम्परेचर है वो मेंटेन करना है, तो इसके लिए क्या होता है ना, बॉडी अपनी अंदर जो हीट होती है उस हीट को वो बोलती है कि यार ये बाहर ना निकल पाए। देखो बॉडी में हीट रहेगी तभी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस वाले एनवायरनमेंट में भी क्या रह पाएगा, 37 डिग्री रह पाएगा। कहाँ तो बाहर जहाँ तुम गए हो वहाँ का टेम्परेचर कितना है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है, लेकिन बॉडी के अंदर का जो टेम्परेचर है वो कितना है, 37 है। कैसे 37 डिग्री सेल्सियस बेटा टेम्परेचर बॉडी का मेंटेन रह पा रहा है, क्योंकि बॉडी के अंदर क्या है, हीट है, और बॉडी ये चाहती है कि वो जो हीट है वो बॉडी के बाहर ना निकले। अगर बॉडी के अंदर की हीट बेटा बॉडी के बाहर निकल जाएगी तो क्या होगा, हमारा बॉडी का टेम्परेचर कम हो जाएगा, और ज़्यादा कम होने से क्या हो सकता है बेटा, हम मर सकते हैं, डेथ हो सकती है इंसान की। तभी जब बहुत ज़्यादा बुखार होता है तो इंसान डॉक्टर के पास जाता है कि नहीं जाता, कि अगर 100 बुखार भी हो गया तो फिर डॉक्टर बोलेगा कि भैया दवाई ले लो, ज़्यादा बुखार नहीं होना चाहिए, क्योंकि बॉडी का टेम्परेचर जो है बेटा एक कांस्टेंट नेचर ने फिक्स करा है, वही मेंटेन्ड होना चाहिए, ना कम ना ज़्यादा। तो अगर आप किसी ठंडी जगह पे गए हो तो बॉडी का जो इंटरनल जो टेम्परेचर है वो 37 मेंटेन रहे, इसके लिए बॉडी ये चाहेगी कि बॉडी की जो हीट है वो बॉडी के बाहर ना निकले, अदरवाइज टेम्परेचर कम हो जाएगा। तो बॉडी की हीट बॉडी के बाहर ना निकले, ये कौन मेक श्योर करता है? वो ही हमारे स्किन के नीचे जो फैट की लेयर होती है ना बेटा, वो स्किन के नीचे जो फैट की लेयर होती है, वो फैट की लेयर एडिपोज टिश्यू की बनी होगी, सेल्स की बनी होगी। सेल्स में क्या होगा, फैट स्टोर होगा, तो वो फैट क्या करता है, बॉडी की हीट को बाहर नहीं निकलने देता। तो इससे क्या होता है, बॉडी का जो टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है। तो ये इंसुलेशन का भी काम करता है कौन, फैट। जो जैसे जो पोलर बियर होता है, जो ठंडे आप बोल सकते हो कि रीजन में ही पाया जाता है। देखो अगर आप चले गए अंटार्कटिका, आर्कटिक, तो आप बोलोगे कि मैम हमको ना मोटे मोटे स्वेटर ला करके दो, कोट ला करके दो, तब हम क्या करेंगे, इतने ठंडे टेम्परेचर में सर्वाइव कर पाएंगे। लेकिन बेटा कभी तुमने पोलर बियर का सोचा है? उसको तो कोई ला करके स्वेटर नहीं देता, कोई उसको ला करके जैकेट नहीं देता, कोई उसको मफलूर नहीं बांधता, लेकिन फिर भी तो वहाँ पर वो सर्वाइव करता है ना। कैसे करते? क्योंकि उसको नेचुरली नेचर ने क्या करा हुआ है, स्किन के नीचे फैट की इतनी मोटी लेयर दी होती है कि वो कितने भी ठंडे टेम्परेचर में क्यों ना रह रहे, उसके बॉडी की जो हीट है वो बॉडी के बाहर निकल ही नहीं पाती। कि जैसे कि सपोज ये क्या है, उसकी स्किन है और मतलब पोलर बियर की, और ये क्या है देखो, उसकी फैट की लेयर है। स्किन के नीचे क्या है देखो, ये पूरी फैट की लेयर है जो बनी हुई है एडिपोज टिश्यू से। तो उसके बॉडी की जो हीट होगी ना बेटा, वो इस लेयर को क्रॉस ही नहीं कर पाएगी। बॉडी की जो हीट है ना वो इस लेयर को क्रॉस ही नहीं कर पाएगी, उसकी हीट बॉडी के अंदर ही बनी रहेगी, बॉडी के अंदर ही बनी रहेगी, तो वो इतने ठंडे रीजन में भी क्या होगा, सर्वाइव कर पाएगा। इस मोटी थिक लेयर को पता है अपन क्या बोलते हैं, फैट की जो मोटी सी थिक लेयर है ना, इसको अपन बोलते हैं ब्लबर। क्या बोलते हैं, ब्लबर। ये देखो वेल जो होती है बेटा, वेल मछली पानी में रहती है, ओशन में रहती है, समुद्र का पानी कितना ठंडा रहता है, लेकिन उस ठंडे पानी में भी वो जी जाती है। क्यों? क्योंकि उसके नीचे क्या होता है, स्किन के नीचे, उसकी स्किन के नीचे बेटा आ, ये देखो फैट की एक मोटी थिक लेयर होती है। वेल मछली की स्किन के नीचे फैट की एक मोटी थिक लेयर होती है जिसको अपन बोलते हैं ब्लबर। ये देखो, ये जो आपको ग्रे कलर की दिख रही है, ये ग्रे कलर की क्या है बेटा, ये मछली की, शार्क मछली की, वेल मछली की वो है, स्किन है। और ये जो आपको दिख रही है व्हाइट कलर की इतनी मोटी, ये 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 है फैट की लेयर, दिस इज ब्लबर। तो इस ब्लबर के कारण जो है वो वेल मछली पानी में रह करके भी, इतने ठंडे पानी में रह करके भी जी जाती है, वो मरती नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो इतनी मोटी थिक लेयर है ना बेटा, ये फोटो में तो तुमको इतनी सी दिख रही होगी, एक्चुअल में काफी मोटी होती है। तो इसकी जो थिकनेस है ना, इस ब्लबर के कारण जो उसकी बॉडी की हीट है वो बाहर नहीं आ पाती, तो बॉडी का जो कांस्टेंट टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है। ठीक है, चलो तो शॉक अब्जॉर्प्शन हो गया, और क्या हो गया, और क्या हो गया, हाँ इंसुलेशन हो गया। और हाँ एनर्जी रिजर्वायर का भी काम करता है फैट, कि आ, लोग पतले होने के लिए क्या करते हैं, डाइटिंग करते हैं कि खाना नहीं खाएंगे तो पतले हो जाएंगे। क्यों भाई, अगर तुम खाना नहीं खाओगे, डाइटिंग करोगे तो क्या होगा, बॉडी को तो एनर्जी आ, क्या बोलते हैं चाहिए ही है ना भाई। बॉडी के सेल्स को तो क्या करना है, एनर्जी बनानी है। तो बॉडी के सेल्स बोलेंगे कि अरे यार ये इंसान खा तो रहा नहीं है ठीक से खाना, तो एनर्जी तो हमको बनानी है। तो क्या करते हैं, बॉडी में जो फिर फैट, ये जो एडिपोज टिश्यू में जो ये जो सेल्स होते हैं, इन सेल्स में जो जाके फैट स्टोर हो जाता है ना बेटा, उसी फैट को फिर इस्तेमाल किया जाता है एनर्जी डिराइव करने के लिए। तो हम बोलते हैं कि देखो इंसान का डाइटिंग से क्या हो रहा है, फैट कम हो रहा है, फैट कम हो रहा है मतलब क्या, इंसान पतला हो रहा है। तो ये एनर्जी रिजर्वॉयर का भी काम करता है, एनर्जी रिजर्वॉयर का भी काम करता है। इनफैक्ट बेटा आगे जाकर के आप ये भी पढ़ोगे कि बॉडी में जितने भी एक्स्ट्रा you know nutrients वगैरह होते हैं वो सबको जाकर के अल्टीमेटली फैट के ही फॉर्म में जाके स्टोर हो जाते हैं। जो बोलते हैं ना कि ज़्यादा मीठा नहीं खाना चाहिए, क्यों नहीं, क्यों ज़्यादा मीठा नहीं खाना चाहिए? आप बोलो कि मैम अगर ज़्यादा मीठा खा भी लिया तो क्या हुआ, मीठे में क्या होता है, ग्लूकोज होता है, ठीक है, मीठे में क्या होता है, ग्लूकोज होता है। तो ग्लूकोज अगर हमने ज़्यादा खा भी लिया तो क्या हुआ, ब्लड में जाकर के ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा, अधिक से अधिक क्या होगा, डायबिटीज़ होगी, तो हो जान दो। नहीं बेटा, डायबिटीज़ जो होगी से अलग होगी, लेकिन जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होगा ना वो भी तुम्हारी बॉडी में अल्टीमेटली फैट में कन्वर्ट होकर के बॉडी में स्टोर हो जाएगा, जिससे कि इवेंचुअली इंसान क्या होता है, मोटा हो जाता है। तो जो भी एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना बॉडी में, वो अल्टीमेटली फैट में ही कन्वर्ट होकर के बॉडी में सेव हो जाते हैं, स्टोर हो जाते हैं, ठीक है। तो हमारे स्किन के नीचे क्या होती है बेटा, फैट की लेयर जो बनी होती है एडिपोज टिश्यू की, इसकी सेल्स को अपन क्या बोलते हैं, एडिपोसाइट्स बोलते हैं या फिर फैट सेल्स बोलते हैं। देखो ये दिखते कैसे हैं, जैसे कि ये क्या है, एक फैट सेल है, एडिपोसाइट है, ठीक है। इसके बीच में एक बड़ी सी बेटा क्या आ जाती है, ऑयल या फैट ड्रॉपलेट आ जाती है। एक बड़ा सा आपको ड्रॉपलेट दिख रहा है, मतलब ये साइड साइड में क्या है, साइटोप्लाज्म है, और बीच में क्या है, एक बड़ा सा फैट ड्रॉपलेट है, फैट ड्रॉपलेट, जिसमें कि आकर के फैट स्टोर हो जाता है। और क्योंकि सेल के बीच में इतना बड़ा सा जो है फैट ड्रॉपलेट आकर के बैठ गया है, तो इसका जो न्यूक्लियस होगा बेटा वो एकदम साइड में शिफ्ट हो जाता है। मतलब न्यूक्लियस बोलेगा कि मेरी तो कोई इज्जत ही नहीं है, मैं तो जो है ना सेल का ब्रेन हूँ, लेकिन फिर भी जहाँ ये बड़ा सा फैट ड्रॉपलेट आया तो मुझे क्या करा, मुझे कोने में सरका दिया। तो कुछ ऐसा दिखता है बेटा क्या, एडिपोसाइट यानी कि फैट सेल। और ये फैट ड्रॉपलेट आपको दिख रहा है, इसी में फैट आकर के स्टोर हो जाएगा। ऐसी बहुत सारे होते हैं, देखो मैं आपको पिक्चर दिखा देती हूँ। हाँ हाँ ये देखो, ये है एडिपोज टिश्यू, ये देख रहे हैं, देखो ये सारे क्या है, एडिपोसाइट्स हैं, फैट सेल्स हैं, ठीक है। ये देखो जैसे कि एक ये वाला सेल देखो, ये वाला ये सेल है और ये आपको दिख रहा होगा ये ये पूरा फैट ड्रॉपलेट है, ठीक है, इसके अंदर फैट स्टोर्ड है। और ये देखो इसका जो न्यूक्लियस है वो साइड में शिफ्ट हो गया।
So adipose is mainly या primarily a fat storing tissue in which the matrix is packed with large spherical या oval fat cell या adipocyte. मतलब कि मैट्रिक्स में क्या होता है, ऐसे फैट सेल्स भरे होते हैं। Each fat cell contains a large fat globule या ड्रॉपलेट बोल सकते हो। The matrix also contains fibroblasts. ठीक है, the adipose tissue is found beneath the skin. क्या सिर्फ स्किन के नीचे पाया जाएगा? नहीं, स्किन के नीचे तो पाया जाता है, उसके अलावा in the covering of heart, heart के अराउंड कवरिंग बनाने के लिए, ब्लड वेसल्स के अराउंड, किडनी के around and in yellow bone marrow. अब येलो बोन मेरो तुमको समझ में नहीं आएगा, बस बोन मेरो याद कर लो, ठीक है। तो स्किन के नीचे पाया जाता है, स्किन की वो फैट की वो जो लेयर बन जाती है स्किन के नीचे दैट. इसके अलावा हार्ट के अराउंड की कवरिंग, ब्लड वेसल्स के अराउंड की कवरिंग, ठीक है, किडनी के अराउंड की कवरिंग, वो सब कौन बनाता है? एडिपोज टिश्यू बनाता है। दिस टिश्यू, क्योंकि देखो ना, आपकी जो किडनी है, जो ब्लड वेसल्स हैं बेटा, ये डेलिकेट ऑर्गन्स है ना, गिरे तो इनके ऊपर शॉक आ सकता है, तो शॉक अब्जॉर्ब करने के लिए क्या होता है कि इनके ऊपर की जो कवरिंग है वो किसकी बनी होती है? एडिपोज टिश्यू की बनी होती है। क्यों? क्योंकि उस टिश्यू में फैट होता है, फैट क्या करेगा? शॉक अब्जॉर्ब कर लेगा। So the tissue stores fat and insulates the body against the heat loss. It forms a shock absorbing cushion around uh, the kidneys and the eyeballs. कि kidneys, sorry, kidneys <laughs> और eyeballs के अराउंड बेटा क्या होता है? एडिपोज टिश्यू की प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है। आप याद करो, मैंने आपको सेशन के स्टार्टिंग में बताया था कि Connective Tissue क्या करता है, कुछ डेलिकेट ऑर्गन्स की प्रोटेक्टिव कवरिंग भी बनाता है, मतलब प्रोटेक्शन का भी काम करता है, है ना। तो एडिपोज टिश्यू ने क्या करा, किडनीज एंड आईबॉल्स के अराउंड प्रोटेक्टिव कवरिंग बना दी, ताकि जो है ना शॉक वॉक ना लगे, शॉक अब्जॉर्प्शन का काम। Blubber in whales in fact an insulating fat body. Similarly hump in the camel is also rich in adipose tissue. Camel में जो बेटा हम्प होता है ना, उसका जो ऐसे कूबड़ सा निकला रहता है, कूबड़ ही बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, मतलब वो जो हम्प रहता है ना कैमल का, जैसे कि उसका ये मुंह है, ऐसा हम्प निकला होता है ये, ठीक है। तो ये बेटा ये जो हम्प है ये इसमें एडिपोज टिश्यू ही होता है, ठीक है। चलो अब इसके बाद में हम बात करते हैं बच्चा वो किसकी, ये हो गया अपना लूज कनेक्टिव हो गया। अब अपन बात करते हैं, आ जाओ डेंस Connective Tissue की। आ, हम्म, चलो देखो डेंस Connective Tissue के लिए बेटा मैं बस इतना ही बोलना चाहूंगी कि फाइबर्स ज़्यादा होते हैं, fibres and cells densely packed होते हैं, तो नाम पड़ गया क्या, डेंस Connective Tissue. उसके दो types होते हैं, रेगुलर एंड इरेगुलर। इरेगुलर आपको नहीं पढ़ना है, रेगुलर पढ़ा देती हूँ कि रेगुलर डेंस Connective Tissue में क्या होता है कि फाइबर्स एंड सेल्स जो होते हैं वो अरेंज्ड होते हैं, डेंसली पैक्ड होते हैं, बट एक रेगुलर पैटर्न में अरेंज होते हैं, ठीक है। तो नाम क्या पड़ जाता है, रेगुलर डेंस Connective Tissue. दो types होते हैं, टेंडन्स एंड लिगामेंट्स। अब ये टेंडन्स एंड लिगामेंट्स करते क्या है, आ जाओ मैं आपको बताती हूँ। और इसके लिए यहाँ पर ये थोड़ी सी बेटा चेंज करनी पड़ेगी, एरियोलर टिश्यू नहीं है, this is dense regular connective tissue, हेडिंग चेंज कर लेना बेटा, थोड़ा सा यहाँ पर करेक्शन चाहिए है। ओके ठीक है। अब ये डेंस रेगुलर connective tissue का जो टाइप है टेंडन, ये करता क्या है? Tendons are cord like very tough inelastic bundles of white collagen fibres. याद करो मैंने आपको क्या बताया था कि व्हाइट कोलेजन फाइबर्स क्या करते हैं, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, है ना। तो व्हाइट कोलेजन फाइबर्स का बेटा ढेर सारा आप क्या करो, बंडल बना लो, ठीक है, बंडल बना लो, तो वो अल्टीमेटली क्या बन जाते हैं, टेंडन्स बन जाते हैं, bound together by areolar tissue. The cells present in the tendons are elongated fibroblast while uh, lie in almost continuous rows here and there. जैसा कि मैंने आपको बोला कि सेल्स एंड फाइबर्स जो होते हैं वो डेंसली पैक्ड होंगे बट रेगुलर पैटर्न में होते हैं। वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है कि सेल्स जो होते हैं वो लंबे लंबे होते हैं और वो ऑलमोस्ट कंटिन्यूस रोज में अरेंज्ड होते हैं। टेंडन्स का बेसिकली काम क्या होता है, मसल्स को, स्केलेटल मसल्स को हड्डियों से जोड़ने का। मैंने कहा था ना कि हड्डियां जुड़ती हैं हड्डियों से, मसल्स जुड़ती हैं हड्डियों से, तो कौन करेगा, Connective tissue करेगा। कौन सा Connective tissue, अब आपके सामने यहाँ पर वो भी क्लियर हो गया कि डेंस रेगुलर Connective tissue दो तरह के होते हैं, टेंडन्स एंड लिगामेंट्स। उनमें से टेंडन्स क्या होते हैं, टेंडन्स आप बोल सकते हो कि वो टिश्यू होते हैं जो स्केलेटल मसल्स को हड्डियों से जोड़ते हैं। तो टेंडन्स मसल्स को जोड़ने का काम, मसल्स को हड्डी से जोड़ने का काम किसका होता है, टेंडन्स का होता है, ठीक है। ये वाइट कोलेजन फाइबर्स के ऐसे बंडल्स होते हैं जो कि ऊपर से एरियोलर टिश्यू से क्या होते हैं, बाउंडेड होते हैं, और फाइबर्स जो होते हैं वो एक रेगुलर मतलब पैटर्न में रोज में जो है लंबी लंबी रोज में अरेंज होते हैं, ठीक है। ये देखो, ये आपकी मसल है, स्केलेटल मसल है, ये हड्डी है, तो ये जो आपको वाइट वाइट पोर्शन दिख रहा है, ये वाला, ये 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 है बेटा टेंडन जो क्या कर रहा है, मसल को हड्डी से जोड़ रहा है, ठीक है। अब जो बेटा अपनी हड्डियां होती हैं वो भी तो एक दूसरे से जुड़ी होती है ना, हड्डी टू हड्डी भी जुड़ी होती है ना, तो हड्डी टू हड्डी जोड़ने का काम किसका होता है, लिगामेंट्स का होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि लोग बोलते हैं कि यार हमारे तो लिगामेंट्स टूट गए, फ्रैक्चर नहीं हुआ बट लिगामेंट्स टूट गए हैं। तो कहने को लिगामेंट्स के लिए हम बोलते हैं कि अरे ये तो सॉफ्ट टिश्यू है, है ना। मतलब अगर आ, हड्डी से कंपेयर किया जाए बेटा, हड्डियों से यदि कंपेयर, हड्डी तो अपनी बहुत हार्ड होती है, है ना, तो हड्डियों से यदि कंपेयर किया जाए तो हाँ लिगामेंट्स क्या होते हैं, सॉफ्ट टिश्यू ही होते हैं। बट अगर किसी के लिगामेंट्स टूटते हैं बेटा तो वो भी बहुत पेनफुल होता है। प्लस लिगामेंट्स की जो आ, क्या बोलते हैं, रिकवरी जो होती है वो बड़ी मतलब टाइम टेकिंग होती है कि हड्डी एक बार जल्दी जुड़ जाए लेकिन लिगामेंट्स को बेटा जुड़ने में बहुत टाइम लगेगा। कहने को तो यह है कि सॉफ्ट टिश्यू है, सॉफ्ट टिश्यू है, है ना, हड्डी नहीं टूटी, फ्रैक्चर नहीं हुआ, हेयर लाइन फ्रैक्चर भी नहीं हुआ, लेकिन लिगामेंट्स जब टूटते हैं ना बेटा तो वो पेनफुल भी होता है, ऊपर से वो उसकी जो रिकवरी है वो टाइम टेकिंग भी होती है। कई बार जो है किसी को चोट लगी होती है, लिगामेंट्स टूटे होते हैं और उसके अगले दो तीन साल तक क्या होता है, जहाँ पर लिगामेंट्स टूटे होते हैं ना वहाँ पर उनको पेन रहता है, तो अगर किसी के लिगामेंट्स टूटे हैं ना तो ये मत समझना कि अरे हड्डी तो नहीं टूटी ना, सॉफ्ट टिश्यू ही तो टूटा है, क्या बड़ी बात है, ठीक हो जाएगा। नहीं, उसका और ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है, हल्के में मत लेना। तो लिगामेंट से बड़ा काम क्या होता है, ये बाइंड करते हैं बोन्स टू, मतलब बोन्स टुगेदर, हड्डी को हड्डी से जोड़ने का काम किसका होता है, लिगामेंट्स का। और स्केलेटल मसल को बोन्स से जोड़ने का काम किसका होता है, टेंडन का होता है, ठीक है। सो ये कॉर्ड्स होते हैं formed by yellow elastic tissue in which many collagen fibres are bound together by areolar tissue, मतलब यहाँ पर इलास्टिक फाइबर्स भी होते हैं। और ठीक है, ये सब हो गया, फ्लेक्सिबिलिटी भी यहाँ पर हो जाती है, क्योंकि देखो कोलेजन फाइबर्स हैं तो स्ट्रेंथ तो मिलेगी, इलास्टिक फाइबर्स भी हैं तो यहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी भी मिल जाती है। तो इसीलिए लिगामेंट्स जो होते हैं बेटा वो इतने आसानी से टूटते नहीं हैं, क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी है यहाँ पर, क्योंकि इलास्टिक फाइबर इलास्टिक फाइबर्स हैं यहाँ पे। बट वही ना कि अगर ज़्यादा ही चोट लग जाती है तो फिर ये भी बेटा टूट जाते हैं, ठीक है। चलो, तो हड्डी से हड्डी को जोड़ने का काम किसका होगा, लिगामेंट्स का, और मसल टू हड्डी जोड़ने का काम किसका होगा, टेंडन्स का, ठीक है। चलो, अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या आता है, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, इतना पढ़ लिया अपन ने टेंडन्स एंड लिगामेंट्स तक, मतलब अपना loose connective tissue, dense connective tissue अपन ने पूरा कर लिया है। अब अपन बात करते हैं स्पेशलाइज्ड Connective Tissue की। आ जाओ, अब हम बात करते हैं बच्चों स्पेशलाइज्ड Connective Tissue की, जिसमें कि दो होते हैं, skeletal tissue and fluid tissue. Fluid tissue पढ़ेंगे अपन अपने अगले सेशन में, लेकिन हाँ आज मैं आपको स्केलेटल टिश्यू तो पढ़ा ही देती हूँ, जिसमें कि दो तरह के tissues आते हैं, एक होती है बोन और एक कार्टिलेज, ठीक है। So skeletal tissue forms the rigid skeleton. Rigid मतलब क्या, बिल्कुल कड़क। Skeleton which supports the vertebrate body, helps in locomotion and provides protection to many vital organs. तो ये दोनों बेटा जो है ना कार्टिलेज एंड बोन्स, ये मिल करके क्या करते हैं, बॉडी के अंदर एक बढ़िया सा ढांचा बनाते हैं जिसको अपन बोलते हैं स्केलेटन, जो बॉडी को एक सपोर्ट प्रोवाइड करता है, मूवमेंट्स एंड लोकोमोशन में हेल्प करता है, और जो वाइटल ऑर्गन्स है बॉडी के अंदर उनके प्रोटेक्शन का भी काम करता है। तो कार्टिलेज एंड बोन। सबसे पहले अपन कहानी बेटा पढ़ते हैं कार्टिलेज की। आ जाओ कार्टिलेज की। बेटा कार्टिलेज जो है ना, कार्टिलेज सॉफ्ट होता है और चलो फ्लेक्सिबल होता है, सॉफ्ट होता है, ऐसे लिख देती हूँ सॉफ्ट, फ्लेक्सिबल एंड आप बोल सकते हो उसको प्लाएबल भी, प्लाएबल भी, मतलब कि आप इसको ऐसे मोड़ लो लेकिन ये टूटेगा नहीं। एग्जाम्पल देती हूँ, ऐसे समझ में नहीं आएगा।
बचपन में कभी टीचर ने आपका कान मरोड़ा हो, वैसे आजकल तो बच्चों को टीचर्स हाथ भी नहीं लगा सकते हैं, ठीक है, मतलब मेरे टाइम पर भी कोई मारा पिटी नहीं होती थी, लेकिन हाँ लड़कों को तो पिटाई पड़ती थी, है ना। तो क्या होता है कि जैसे कि मम्मी भी कभी गुस्सा है तो वो क्या करेंगी, मार नहीं सकती। सपोज गेस्ट आए तुम्हारे घर में, अब तुमने कुछ हरकत करी है, बच्चे हरकत यूजुअली तभी करते हैं जब घर में गेस्ट आए होते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि घर में मेहमान आए हुए हैं। अभी कुछ भी कर लो तो मम्मी पापा क्या करेंगे, गुस्सा नहीं कर पाएंगे, क्यों, गेस्ट आए ना घर में। और जहाँ जब मतलब जब तक कि मेहमान गए तब तक क्या होता है, मम्मी पापा का गुस्सा भी शांत हो जाता है, तो कम से कम पिटाई तो नहीं पड़ती है, है ना। तो बच्चे क्या करते हैं, अधिकतर जो मस्ती है, जो शैतानी है, वो गेस्ट के आने पर ही करते हैं। तो क्या होता है कि मम्मी फिर क्या करती, पीट तो सकती नहीं है, तो यहाँ से पकड़ती है कान और कान को पकड़ करके ऐसे मोड़ती हैं। तो कभी आपने सोचा कि मम्मी कान ऐसे मत मोड़ा करो, कान में तो हड्डी होती है, ऐसे मोड़ोगे तो टूट जाएगी, तो क्या होगा, हमारा जो कान है वो एकदम शेपलेस नहीं हो जाएगा क्या? नहीं, नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बेटा जो आपका जो पिन्ना है, जो कान है, है ना, ये बेटा बने होते हैं कार्टिलेज के। ये है ना, ये कितना भी ऐसे मोड़ लो, मतलब कितना भी नहीं, ये नहीं कि तुमने क्या करा इसको बिल्कुल ही ऐसे अपसाइड डाउन कर दिया, वैसे नहीं है ना, लेकिन हाँ इसको आप मैक्सिमम ऐसे ऐसे मोड़ोगे, फोल्ड करोगे तो भी ये टूटेगा नहीं, कान जो है पिन्ना बेटा जो है वो टूटेगा नहीं। क्यों? ये बना हुआ है कार्टिलेज का। कार्टिलेज मैंने क्या बोला, कैसा टिश्यू है, फ्लेक्सिबल है, प्लाएबल है और सॉफ्ट है, ठीक है। मतलब इतना भी सॉफ्ट नहीं है कि बिल्कुल ऐसे टूट जाएगा, नहीं, प्लाएबल है कि कुछ हद तक तो जो है आप इसको फोर्स लगा करके फोल्ड करोगे, बेंड करोगे, पर ये देखो ऐसे टूटता नहीं। ये देखो, ये देखो, मैं अपने पिन्ना को ऐसे बेंड कर रही हूँ बिल्कुल, क्या ये टूट रहा है? नहीं टूट रहा, प्लाएबल है, सॉफ्ट है, फ्लेक्सिबल है। सिर्फ पिन्ना में होता है क्या कार्टिलेज? नहीं। नोज की टिप है, नोज की टिप पकड़ो, अपनी नोज ऐसे पकड़ो, टिप से पकड़ो और टिप को ऐसे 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 करो। आप बोलोगे कि हाँ मैम जो नोज की टिप है यहाँ पर कुछ है तो कड़क कड़क सा, लेकिन वो कड़क इतना भी कड़क नहीं, वो ऐसा फ्लेक्सिबल सा है। इनफैक्ट आपके दोनों नोस्ट्रिल्स के बीच में सेप्टम होता है, है ना, जैसे ये एक नाक का छेद, ये एक नाक का छेद, दोनों ही बेटा नाक के छेद में यदि आप एक एक उंगली डालोगे, डा-, डालना नहीं है, दैट्स वेरी ग्रॉस, पर समझाने के लिए बता रही हूँ कि अगर आप दोनों ही अपने नोस्ट्रिल्स में एक एक उंगली डालोगे तो आप फील करोगे कि यार दोनों ही नोस्ट्रिल्स के बीच में ना एक पार्टीशन है, एक सेप्टम है, है ना। आप इसको ऐसे भी टच करके देख सकते हो कि हाँ दोनों के बीच में क्या है, एक पार्टीशन है, एक सेप्टम है। वो किसका बना होता है? वो कार्टिलेज का ही बना होता है। वो इतना मतलब रिजिड नहीं होता, वो थोड़ा सा ऐसे ही प्लायबल होता है, ऐसे फ्लेक्सिबल सा होता है ना। तो पिन्ना में, नोज की टिप में, ये जो नेजल सेप्टम है वो, ये सब बेटा किसका बना होता है? कार्टिलेज का बना होता है, ठीक है। तो सॉफ्ट, फ्लेक्सिबल या प्लायबल होता है ये। उसके अलावा इसके जो सेल्स होते हैं बेटा कार्टिलेज के, ठीक है, उनको अपन बोलते हैं कॉन्ड्रोसाइट्स। क्या बोलते हैं? कॉन्ड्रोसाइट्स। सेल्स को अपन क्या बोलते हैं बेटा? कॉन्ड्रोसाइट्स। इसके मैट्रिक्स में प्रोटीन पाया जाता है, कौन सा? कॉन्ड्रिन प्रोटीन, कॉन्ड्रिन प्रोटीन, ठीक है। आप देखो सेल्स का जो अरेंजमेंट है बेटा, कॉन्ड्रोसाइट्स का जो अरेंजमेंट है कार्टिलेज में, वो बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। होता ये है कि मान लो कि जैसे कि ये क्या है, दो कॉन्ड्रोसाइट्स हैं, इनके आसपास एक स्पेस आ जाता है और ये स्पेस में क्या होती है बेटा, फ्लूइड भरी होती है। यानी कि अपन बोल सकते हैं कि जो कॉन्ड्रोसाइट्स है ना, they are surrounded by a fluid filled space. क्या बोला मैंने कि जो कॉन्ड्रोसाइट्स हैं दे आर सराउंडेड बाय, वो घिरे हुए हैं एक फ्लूइड फिल्ड स्पेस से, और इस फ्लूइड फिल्ड स्पेस को अपन क्या बोलते हैं, लेक्यूने या लेक्यूना। क्या बोलते हैं इस फ्लूइड फिल्ड स्पेसेस को? लेक्यूने बोलते हैं। तो इन फ्लूइड फिल्ड स्पेसेस के अंदर क्या होते हैं बेटा, ये कॉन्ड्रोसाइट्स पाए जाते हैं, ठीक है। चलो यहाँ बात करते हैं अपन कार्टिलेज की, कहाँ से, हाँ यहाँ से। Cartilage is hard but flexible skeletal tissue. जैसे कि मैंने आपसे बोला कि सॉफ्ट है, लेकिन इतना भी सॉफ्ट नहीं कि आप उसको बिल्कुल बोल दो कि हाँ ये तो ऐसे ऐसे करेंगे टूट जाएगा, ऐसा नहीं होता। Consisting of living cells embedded in a matrix, obviously cells क्या होते हैं, chondroblast become chondrocytes when get surrounded within the semi special fluid filled chambers called lacunae. Lacuna है ना, मतलब कि uh, वैसे तो सेल्स जो होते हैं उनको अपन कॉन्ड्रोब्लास्ट बोलते हैं, लेकिन जहाँ सेल्स कहाँ आ जाएं, फ्लूइड फिल्ड स्पेसेस लेक्यूने के अंदर आ जाए, तो फिर अपन उनको क्या बोलने लग जाते हैं, कॉन्ड्रोसाइट्स बोलने लग जाते हैं, ठीक है। इनफैक्ट जो अपने जो जॉइंट्स होते हैं, दो बड़ी बड़ी हड्डियों के बीच में जो जॉइंट्स होते हैं, जैसे कि अपना ये जो नी जॉइंट है, है ना, ऊपर से एक हड्डी आ रही है जिसको अपन बोलते हैं थाई बोन, ये बहुत ही अजीब सी बना दी मैंने, देखो ये अपनी थाई बोन है बेटा, ठीक है, और ये अपनी नीचे वाले हिस्से की हड्डी है, पैर के नीचे वाले हिस्से की हड्डी है, और यहाँ पर क्या है, ये आपका घुटना है, ठीक है ना, नी है, ये जो क्या बन रहा है, ये बन रहा है नी जॉइंट। तो इन दोनों बड़ी हड्डियों के बीच में भी क्या होता है, देखो बेटा कार्टिलेज होता है, ये देखो, ये ये देखो, ये ये दिख रहा है कार्टिलेज, ये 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 पूरा कार्टिलेज होता है। क्योंकि बेटा माना कि आपको नी मतलब जॉइंट बनाना है, तो जॉइंट भी कैसा होना चाहिए, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होना चाहिए ना, क्योंकि जॉइंट में अल्टीमेटली क्या होना है, मूवमेंट होना है, है ना, मूवमेंट होना, तो थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी वहाँ पर ज़रूरी है, ठीक है। चलो द लेक्यूने, ये देखो, ये देखो, ये ऐसे बने हुए हैं कॉन्ड्रोसाइट्स, और ये सब देखो कैसे हैं, फ्लूइड फिल्ड स्पेसेस में, ये देखो दो कॉन्ड्रोसाइट्स हैं और ये फ्लूइड फिल्ड स्पेसेस में क्या है बेटा, भरे हुए हैं, मतलब सराउंडेड है, ठीक है। और और आसपास क्या है, आसपास आप बोल सकते हो कि ये देखो, ये पूरा क्या है, ये पूरा, ये पूरा मैट्रिक्स है, ये पूरा मैट्रिक्स है, ठीक है ना, कॉन्ड्रिन प्रोटीन्स पाए जाते हैं मैट्रिक्स में। आ, उसके अलावा कॉन्ड्रोसाइट्स आपको दिख रहे हैं जो फ्लूइड फिल्ड स्पेसेस में एनक्लोज्ड हैं, और इन स्पेसेस को अपन क्या बोलते हैं, लेक्यूने बोलते हैं, लेक्यूने, ठीक है। The lacunae containing chondrocytes are separated by the amorphous matrix, uh, that contains, uh, glycoproteins, collagen and elastic fibers. Okay, अब यहाँ पर देखो बेटा ऐसा है कि, uh, एक बहुत ही ज़रूरी बात मुझे आपको बतानी है। अब देखो काम की बात यह है कि जब अपन बात कर रहे थे एपिथेलियल टिश्यू की, तो मैंने आपको बताया था कि बेटा एपिथेलियल टिश्यू जो होता है ना वो एक एवैस्कुलर टिश्यू होता है, मतलब कि एपिथेलियल टिश्यू के पास एज सच कोई भी ब्लड सप्लाई नहीं होती है। होता यह है कि एपिथेलियल टिश्यू के जो सेल्स हैं वो हमेशा एक बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर लाए करते हैं। याद आया? ये देखो, ये हैं एपिथेलियल टिश्यू के सेल्स, ठीक है। अभी हम वो कौन सी एपिथेलियल टिश्यू के सेल्स है वो हम स्पेसिफाई नहीं कर रहे हैं, बस इतना समझ लो कि हाँ ये एपिथेलियल टिश्यू के सेल्स हैं, ठीक है। ये हमेशा एक बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर लाया करते हैं जो कि ए सेलुलर मेम्ब्रेन होती है, सेल्स की नहीं बनी होती है, ठीक है। ये हो गई बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन। और इस बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे होता है क्या, Connective tissue. याद आया कि नहीं आया? देखो सारी चीज़ें जो है ना बेटा आपस में जुड़ी रहती हैं, इसलिए जब मैं एक चीज़ पढ़ाती हूँ तो दूसरी चीज़ की बात भी मैं कर ही देती हूँ, ताकि एटलीस्ट एक लिंक तो बने, एक कनेक्शन तो बने आपके दिमाग में। कहाँ गया? हाँ, तो ये क्या है बेटा, दिस इज connective tissue, ठीक है। अब होता ये है, मैं यहाँ पर लिख दूँ फिर बताती हूँ आगे की बात। ये है Connective tissue. अब होता ये है कि ये जो एपिथेलियल टिश्यू है इसके पास तो ऐसा कोई ब्लड सप्लाई आ नहीं रही है, लेकिन ब्लड से सब्सटेंसेस तो इसको चाहिए ना भाई। एपिथेलियल टिश्यू के पास माना कि कोई ब्लड सप्लाई नहीं है, बट जो सेल्स हैं एपिथेलियल टिश्यू के जो सेल्स हैं, अरे सामान तो उनको भी चाहिए ना ब्लड का, ग्लूकोज चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, न्यूट्रिएंट्स चाहिए, सब कुछ चाहिए। तो ऐसा तो नहीं बोल सकती कि देखो तुम्हारे पास जो है ना ब्लड सप्लाई नहीं है तो तुम लोग जो है ना अपना खुद देख लेना, ऐसा नहीं हो सकता ना बेटा, सामान तो इनको भी चाहिए। तो होता क्या है कि ये जो Connective tissue है, Connective tissue के पास बढ़िया सी आप बोल सकते हो कि ब्लड सप्लाई होती है। यहाँ देखो, ये, ये है ब्लड वेसल मान लो, है ना, कुछ इस तरीके से ये सारी ब्लड वेसल्स हैं, कैपिलरीज हैं, ठीक है। इन शॉर्ट ये आपको यहाँ पर क्या दिख रही है, Connective tissue में ब्लड सप्लाई दिख रही है, ब्लड सप्लाई, ठीक है, अब होता यह है कि यहाँ तक तो ब्लड आ ही रहा है, connective tissue के लेवल तक तो ब्लड आ ही रहा है, तो ब्लड का फिर जो सामान है जैसे कि न्यूट्रिएंट्स हैं, ऑक्सीजन है, वो सब चीज़ें बेटा क्या होती है ना, डिफ्यूजन के थ्रू, डिफ्यूजन के थ्रू connective tissue से निकल करके कहाँ पहुँचती हैं, बेसमेंट मेम्ब्रेन में, और बेसमेंट मेम्ब्रेन से फिर अल्टीमेटली वो चीज़ें कहाँ आ जाती हैं, एपिथेलियल टिश्यू के सेल्स के पास आ जाती हैं। मैंने क्या बोला कि एपिथेलियल टिश्यू के मतलब एपिथेलियल टिश्यू जो होता है ना, वो एक एवैस्कुलर टिश्यू होता है, उसके पास ब्लड सप्लाई नहीं होती है, बट सेल्स को सामान तो चाहिए है ब्लड से, तो नीचे जो connective tissue होता है ना, बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे जो connective tissue की जो लेयर होती है, वहाँ पर तो ब्लड सप्लाई आ रही होती है और अच्छी खासी आ रही होती है, तो वहाँ पर जो ब्लड आ रहा है ना, उससे सामान फिर निकल निकल करके बाहर डिफ्यूजन के थ्रू वो सामान connective tissue से कहाँ पहुँचता है, बेसमेंट मेम्ब्रेन में, और फिर बेसमेंट मेम्ब्रेन से कहाँ पहुँच जाता है, अल्टीमेटली एपिथेलियल टिश्यू के सेल्स के पास। ठीक है, ये ये मैं पढ़ा चुकी हूँ बेटा, बस यहाँ पर जो है मैंने आपको रिवाइज करवाया है। क्यों? क्योंकि एक पॉइंट यहाँ पर मैं आपको लिखवाना भूल गई कि भाई इसके पास, मुझे ये चीज़ स्टार्टिंग में ही आपको बता देनी चाहिए थी यहाँ पर कि ये जो अपना connective tissue होता है ना, इसके पास बढ़िया ब्लड सप्लाई होती है, तो कोई बात नहीं, तब मैंने छोड़ दिया। अब जो है लिखवा देती हूँ कि इसके पास अच्छी ब्लड सप्लाई होती है, है ना, ब्लड सप्लाई अच्छी होती है, गुड ब्लड सप्लाई, ज़रूरी बात है ये। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक एक्सेप्शन है, यहाँ पर एक एक्सेप्शन है, और एक्सेप्शन है कार्टिलेज। लड़कियों को देखा है, कान यहाँ भी छिदवाएंगी, यहाँ भी छिदवाएंगी, मतलब ईयर पियर्सिंग यहाँ भी करवाएंगे, यहाँ भी करवाएंगे, यहाँ भी करवाएंगे, यहाँ भी करवाएंगे। It's not only about girls बेटा, बॉयज़ भी आजकल किसी से कम नहीं है, ठीक है। तो ईयर पियर्सिंग जो है यहाँ तो चलो फिर भी समझ में आती है, सिर्फ मांस है यहाँ पर, हो जाती है पियर्सिंग, ज़्यादा दुखता भी नहीं है, पेन भी नहीं होता, लेकिन यहाँ यहाँ तक पियर्सिंग होती है बेटा तो भी जो है ना लोग करवा लेते हैं, पेन तो होता है बट ब्लड नहीं आता। कभी आप कोई चाहो तो वाईटी पर ही जो है ना कोई ऐसा वीडियो देखना कि जिसमें जो है ना ईयर पियर्सिंग हो रही हो, यहाँ नहीं, यहाँ ऊपर कार्टिलेज पर, या कुछ लोग यहाँ पर भी पियर्सिंग करवाते हैं, नोज पियर्सिंग, यहाँ तो फिर भी समझ में आता है, यहाँ भी समझ में आता है, लेकिन कुछ लोग यहाँ भी करवा लेते हैं, बिल्कुल सांड बन जाते हैं, है ना। तो खून नहीं निकलता। क्यों नहीं निकलता? क्योंकि यहाँ पर क्या है बेटा, कार्टिलेज है, यहाँ पर क्या है, कार्टिलेज है, और कार्टिलेज में ब्लड सप्लाई नहीं होती, होती भी है तो बहुत कम होती है। तो कितनी भी पियर्सिंग करवा लो, कितने भी कान की बालियां पहन लो, एक दो तीन चार पाँच छः, खून नहीं आएगा, मतलब पियर्सिंग करते टाइम खून नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ये पूरा क्या है बेटा, कार्टिलेज का बना हुआ है और कार्टिलेज में ब्लड सप्लाई नहीं होती। तो वैसे देखा जाए तो जो अपना Connective Tissue है पूरा बढ़िया ब्लड सप्लाई होती है, लेकिन एक्सेप्शन क्या है, कार्टिलेज, या तो होगी नहीं ब्लड सप्लाई या बहुत कम होगी, ठीक है। और यही पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ था जिसे समझाने के लिए मुझे याद आ गया कि अरे ये बात तो मैं आपको बताना भूल ही गई थी कि देखो blood vessels and nerves are absent in the matrix. कौन, किसके मैट्रिक्स में बेटा? कार्टिलेज के मैट्रिक्स की बात हो रही है कि कार्टिलेज का जो <clears throat> मैट्रिक्स होता है वहां पर, अ, ब्लड वेसल्स नहीं होती हैं, नर्व्स भी नहीं होती हैं, ब्लड सप्लाई नहीं होती है इन शॉर्ट। तो छिदवा लो, कान छिदवा लो, यहाँ भी छिदवा लो, ब्लड नहीं आएगा, ठीक है। होगी भी तो बहुत थोड़ी बहुत होगी, अदरवाइज तो नहीं होती है ब्लड वेसल्स। ओकी डोकी, आगे बात समझ में, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? तो बेटा कार्टिलेज के लिए तो बस इतना ही पढ़ लो। अच्छा हाँ, एक और चीज़, मतलब, अ, लोकेशन क्या है, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं कार्टिलेज, वो भी देख लो। The tissue occurs in very few parts of the body in humans. The cartilage occurs at the ends of long bones. लंबी लंबी जो हड्डियाँ होती हैं उनके एंड्स में पाया जाता है। देखो जैसे कि ये पिक्चर थी, है ना, ये देखो ये एक लंबी हड्डी, ये अपनी थाई बोन है, है ना, ये देखो ये अपनी थाई बोन है, तो इसके एंड में देखो कार्टिलेज, ये अपने नीचे वाले पाँव की हड्डी, तो उसकी भी देखो एंड में क्या है, कार्टिलेज। तो लंबी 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 लंबी, अ, जो हड्डियाँ होती हैं उनके एंड्स पर ये पाया जाता है, ठीक है। उसके अलावा कान के जो पिन्ने होते हैं वहाँ पर, नोज की टिप पर, एंड्स पर, in the walls of respiratory tract, within interval, within intervertebral discs. अच्छा ये जो है ना वॉल्स ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स, एक मुझे इससे चीज़ याद आ गई, टेंथ में जाकर के आप पढ़ोगे कि जो अपना ट्रैकिया होता है ना, ट्रैकिया, उसके ऊपर सी शेप की कार्टिलेज की बनी हुई रिंग्स होती हैं। टेंथ में तो पढ़ना ही है बेटा, अभी इसे थोड़ा सा देख लो। जैसे कि ये तुम्हारा ट्रैकिया है, तो उसके ऊपर क्या होता है, ऐसी सी शेप की कार्टिलेज की रिंग्स होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि बेटा जो अपना ट्रैकिया ना, ये ट्रैकिया, ट्रैकिया तो एक मस्कुलर ट्यूब है, मतलब जो इसकी वॉल है ट्रैकिया की वो, अ, मसल्स की बनी होती है। तो अब होता ये कि जब हम इनहेल करते हैं, एक्सहेल करते हैं, मतलब जब हम ब्रीद करते हैं ना, तो बेटा पूरा प्रेशर का खेल होता है। मतलब कि जब हम सांस अंदर लेते हैं, जब हम ब्रीद इन करते हैं, जब हम इनहेल करते हैं ना, तो हमारी जो, अ, थोरेसिक कैविटी है, या आप तो लंग्स बोल लो, लंग्स बोल लो, लंग्स के अंदर का हम क्या करते हैं बेटा, प्रेशर कम कर लेते हैं। जब हमें सांस अंदर लेनी होती है ना, जब हमें खींचनी होती है सांस अंदर, तो हम अपनी थोरेसिक कैविटी की जो प्रेशर है, जो लंग्स का जो प्रेशर है बेटा, वो कम कर लेते हैं। और जब हमें सांस छोड़नी होती है तो थोरेसिक कैविटी का जो प्रेशर है, लंग्स का जो प्रेशर है, वो हम बढ़ा देते हैं। तो आप ये समझ लो कि जब भी ब्रीदिंग का टाइम आता है ना, तो वो प्रेशर गेम चलता है अंदर कि प्रेशर कम हो रहा है, बढ़ रहा है, कम हो रहा है, बढ़ रहा है। तो उस चक्कर में क्या होता है बेटा, ट्रैकिया की जो मस्कुलर वॉल्स हैं वो कोलैप्स हो सकती हैं, मतलब आपस में चिपक सकती हैं। और अगर ट्रैकिया की मस्कुलर वॉल्स कभी भी कोलैप्स हो गई, आपस में चिपक गई, तो क्या हो सकता है बेटा, ब्लॉकेज हो सकता है ना। जैसे कि ये ट्रैकिया है, ठीक है, और उसकी मस्कुलर वॉल्स क्या हुई है, देखो ऐसे ऐसे आके कोलैप्स हो गई, ऐसे चिपक गई हैं। यानी कि अब जो एयर है बेटा ना वो बाहर निकल पा रही है ना वो अंदर आ पा रही है, मतलब कि इंसान सफोकेशन से मर सकता है। भाई अगर पाइप ही ब्लॉक हो गया तो ना अंदर जाएगी हवा ना बाहर निकलेगी, इंसान तो निकल लेगा फिर। ऐसा ना हो इसीलिए क्या होता है, यहाँ पर सी शेप की ये कार्टिलेज की बनी हुई रिंग्स होती हैं जो कि ये मेक श्योर करती हैं कि ट्रैकिया की जो मस्कुलर वॉल्स हैं वो ब्रीदिंग के दौरान कोलैप्स ना हो। जैसे कि सपोज ये ट्रैकिया है और ये क्या है, एक सी शेप की, मतलब वैसे तो बहुत सारी होती हैं लेकिन अभी मान लो, चलो ये ठीक है, ये ये समझ में आ रहा है, ये ट्रैकिया और ये सी शेप की कार्टिलेज की बनी हुई रिंग्स। तो ये रिंग्स जो है ना ट्रैकिया को ऐसे पकड़ के रखती हैं ताकि जब प्रेशर ऊपर नीचे हो जो भी हो, तो ये जो वॉल्स हैं ट्रैकिया की ये कोलैप्स ना हो जाए, ताकि ऐसा ब्लॉकेज ना हो, सफोकेशन ना हो और इंसान मरे मरे ना। तो कार्टिलेज वहाँ भी पाया जाता है, ठीक है। फंक्शन क्या है, it is more compressible than bone, it absorbs stress and provides flexibility to the body parts. जाहिर सी बात है बेटा, माना कि सॉफ्ट है, प्लाएबल है, बट फिर भी एक स्ट्रेंथ तो देनी ही है ना, इसीलिए इसके मैट्रिक्स में फाइबर्स, कोलेजन फाइबर्स और येलो इलास्टिक फाइबर्स दोनों ही मिलते हैं, ठीक है। चल फिर हम बात करते हैं बेटा हड्डी की। हड्डी क्या है? हड्डी का बड्डी, एक कार्टून आता था, बोन, ठीक है। ये हार्ड है बेटा एंड नॉन प्लाएबल है, मतलब कि अगर तुम इसको मोड़ोगे ना तो टूट जाएगी। कार्टिलेज प्लाएबल है, मोड़ोगे तो टूटेगा नहीं, इसको मोड़ोगे तो टूट जाएगा, नॉन प्लाएबल और हार्ड, ठीक है। इसका जो मैट्रिक्स है बेटा वो हार्ड होता है। हड्डी हार्ड क्यों है? क्योंकि हड्डी एक Connective Tissue है और उसका जो मैट्रिक्स है वो हार्ड है। कैसे हार्ड है? तो बेटा उसमें प्रेजेंट होते हैं calcium salts, mainly calcium phosphate वगैरह। इसके मैट्रिक्स में जो प्रोटीन पाया जाता है उसे अपन बोलते हैं ऑसिन प्रोटीन। ऑसम नहीं, ऑसिन प्रोटीन। जैसे कि वो कार्टिलेज के मैट्रिक्स में पाया जाता है क्या, कॉन्ड्रिन प्रोटीन, वैसे ही इसके मैट्रिक्स में पाया जाता है ऑसिन प्रोटीन। ठीक है, तो ध्यान रखना कि ये हार्ड है, नॉन प्लायबल है। इसका मैट्रिक्स थोड़ा सा आप बोल सकते, जैसे कि आपको याद है मैंने आपको स्टार्टिंग में यहीं पर पढ़ाया था कि Connective Tissue में मैट्रिक्स तो आपको मिलेगा, कहीं आपको मैट्रिक्स टिश्यू एकदम फ्लूइड के उसमें मिलेगा, मतलब जेल लाइक मिलेगा, कहीं वो एकदम हार्ड हो जाएगा। तो जैसे कि अपन ने एरियोलर में पढ़ा था कि एकदम जेली लाइक वो होता है मैट्रिक्स एरियोलर टिश्यू का, वैसे ही बोन का जो मैट्रिक्स है, है ना, बोन का जो मैट्रिक्स है वो एकदम हार्ड हो जाता है, उसमें कैल्शियम सॉल्ट्स पाए जाते हैं जैसे कि calcium phosphates and etcetera etcetera. उसके अलावा मैट्रिक्स में क्या होता है, ऑसिन प्रोटीन पाया जाता है। ठीक है, अब इसके जो सेल्स होते हैं बेटा उनको अपन क्या बोलते हैं, ऑस्टियोसाइट्स बोलते हैं, ऑस्टियोसाइट्स। अब देखो ऐसा है कि कुछ किताबें यदि आप पढ़ोगे ना तो उसमें ऑस्टियोब्लास्ट और, और भी कुछ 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 मिलेगा, बट वो एक्चुअली इलेवेंथ का है। नाइन्थ के लेवल पर वैसे भी मैं आपको थोड़ा सा एक स्टेप ज़्यादा ही पढ़ा रही हूँ, इलेवेंथ में नहीं पढ़ा सकती हूँ नाइन्थ में रह करके, मतलब अगर आप नाइन्थ में तो मैं आपको इलेवेंथ का नहीं पढ़ा सकती हूँ। ठीक है, तो ये मत सोचना कि मैम आपने तो ये नहीं पढ़ाया वो नहीं पढ़ाया। बेटा मैं बोल रही हूँ ना कि मैं आपको फिर भी नाइन्थ के लेवल पर एक स्टेप आगे जा कर के ही पढ़ा रही हूँ, ज़्यादा ही पढ़ा रही हूँ, तो जितना पढ़ा रही हूँ वो आपके लिए मोर देन इनफ है। ठीक है, इलेवेंथ में जाओगे तो और इसका डिटेल पढ़ोगे, लेकिन अभी के लिए इतना समझ लो कि जो सेल्स हैं उसको अपन क्या बोलते हैं, ऑस्टियोसाइट्स बोलते हैं। अब देखो बेटा होता क्या है कि बोन सेल्स का जो अरेंजमेंट है ना वो बड़ा अनोखा होता है। लेट मी टेल यू, जैसे कि मान लो ये हड्डी है आपकी, कुछ ऐसी दिखती है लाइक दिस, ये ये हो गई आपकी बोन। ठीक है, अब अगर आप इसको ऐसे यहाँ से काटोगे और ऐसे देखोगे ऊपर से, ऐसे देखोगे ऊपर से, तो आपको कुछ ऐसा नज़ारा देखने को मिलेगा। देखो ये है बेटा एक बोन सेल, यानी कि ये ऑस्टियोसाइट है ये, ठीक है, और इसकी कुछ ऐसे ना आर्म्स निकली रहती हैं, मतलब ऐसे कुछ प्रोजेक्शंस निकले रहते हैं, और इन प्रोजेक्शंस के थ्रू क्या होता है, ये जो दूसरे जो ऑस्टियोसाइट्स जो दूसरे बोन सेल्स हैं उनसे ही जुड़ता है। जैसे कि ये देखो, ये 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 देखो, ये एक ऑस्टियोसाइट है, ये दूसरा ऑस्टियोसाइट है, ये इसका ये इसका हाथ है और ये इस वाले का हाथ है। और देखो दोनों ही ऑस्टियोसाइट्स के, दोनों ही बोन सेल्स के जो हाथ हैं वो आपस में कैसे हैं, देखो ऐसे जुड़ गए हैं, जिसके कारण ये दोनों देखो हड्डी के जो सेल्स हैं वो आपस में ऐसे जुड़ गए हैं। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पर भी एक ऐसा होगा बोन सेल, अरे ये तो मैंने क्या ही बना दिया, ये देखो, ये इसके भी ऐसे हाथ निकले रहेंगे, आर्म्स निकली रहेंगी, ये देखो ये ऐसे, ये तो कुछ इस तरीके का बेटा आपको अरेंजमेंट देखने को मिलता है ऑस्टियोसाइट्स का, कहाँ, बोन के अंदर। अब अल्टीमेटली होता क्या है, इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करके आपको दिखाती हूँ कि कुछ इस तरीके से ये सारे ऑस्टियोसाइट्स, ये सारे ऑस्टियोसाइट्स एक रेगुलर आप बोल सकते हो कि पैटर्न में अरेंज हो जाते हैं। ये देखो, और भी बनाती हूँ। तो कहीं ना कहीं बेटा यहाँ पर ना आपको कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बनते हुए देखेंगे। ये जो मैं स्टार स्टार बना रही हूँ बेटा, ये सब क्या है, ये सब हड्डी के सेल्स ही हैं। ये जो यहाँ पे मैंने बड़े बड़े बनाए ना ऑस्टियोसाइट्स, बोन सेल्स, उनको मैं अब छोटा करके यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपको उनका अरेंजमेंट समझाने की कोशिश कर रही हूँ। ये चीज़ आपको समझ में आ गई ना, ये सारे क्या हैं, ऑस्टियोसाइट्स हैं, ये सारे बोन सेल्स हैं। इनके देखो ऐसे आर्म्स निकली हुई हैं और ये आर्म से क्या है, एक दूसरे से ऐसे जुड़े हुए हैं। अब थोड़ा सा इनको अपन जूम आउट करके देखते हैं तो ये देखो ये सारे क्या है बेटा, बोन सेल्स हैं, ऑस्टियोसाइट्स हैं, और ये कुछ इस तरीके से क्या होते हैं, हड्डी के अंदर ऐसे अरेंज होते हैं। और भी ऐसी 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 क्या बनती हैं, रिंग्स बनती हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल टाइप के बन जाते हैं। और इस अरेंजमेंट को अपन लेमिले बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लेमिले। ये जो आपको कॉन्सेंट्रिक सर्कल ऐसे बनते हुए दिख रहे हैं ना हड्डी के अंदर ऑस्टियोसाइट्स के, ये तो इस पैटर्न को अपन क्या बोलते हैं बेटा, लेमिले बोलते हैं, लेमिले बोलते हैं। ये देखो, ये ये दिख रहे हैं ऐसे circle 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 osteocytes के बने हुए, इनको अपन लेमिले बोलते हैं। ठीक है, अब होता क्या है, ये जो आपको बीच में खाली जगह दिख रही है, इस खाली जगह को अपन बोलते हैं क्या, हेवर्शियन कैनाल, हेवर्शियन कैनाल। और इस कैनाल से क्या होता है बेटा, ब्लड वेसल निकलती है हड्डी के अंदर। कार्टिलेज के लिए मैंने कहा था कि वहां पर ब्लड सप्लाई नहीं होती है, बट बोन्स के तो अंदर होगी ना। एक आप लॉन्ग बोन उठा लो अपनी बॉडी की और आप उसको ऐसे बीच में से ऐसे उसको काट करके ऐसे ऊपर से देखो, जैसे कि मान लो ये लंबी बोन है, हड्डी है, इसको आप ऐसे काट दो और फिर आप इसको ऐसे देखो, तो आपको यहाँ पर ये देखो कुछ इस तरीके से ऑस्टियोसाइट्स का अरेंजमेंट दिखेगा कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में। इनके बीच में आपको ये जगह दिखेगी जिसको अपन बोलेंगे हेवर्शियन कैनाल। और हेवर्शियन कैनाल से क्या होता है, ऐसे ब्लड वेसल्स पास होती हैं, नर्व्स ऐसे पास होती हैं। तो ये हेवर्शियन कैनाल बेटा क्या है, हमारे हड्डियों की एक खास आप बोल सकते हो कि कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है, ऐसा समझ लो। Bone is very strong and non flexible vertebrate connective tissue. A compact bone consists of living bone cells called osteoblast. जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि ऑस्टियोब्लास्ट भी होते हैं, ऑस्टियोसाइट्स भी होते हैं, बट अभी हम ऑस्टियोसाइट्स ही पढ़ रहे हैं। कैल्सिफाइड मैट्रिक्स होता है, मैट्रिक्स हार्ड होता है, कैल्सिफाई हो जाता है, क्यों? क्योंकि कैल्शियम सॉल्ट्स पाए जाते हैं जैसे कि कैल्शियम फॉस्फेट वगैरह। The osteoblasts are contained in lacunae spaces which are arranged in concentric circles. जैसा कि मैंने आपको बताया कि कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्म में वो अरेंज होते हैं। The lacunae are also transversed by nerves and blood vessels.
ये देखो किस तरीके से ऑस्टियोसाइट्स देखो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्म में ऐसे अरेंज्ड हैं और इनके बीच में आपको ये दिख रही होगी, इसको अपन बोलते हैं हैवर्सन कैनाल, है ना। ये देखो हैवर्सन कैनाल, और यहीं से क्या होता है, blood vessels and nerves pass होती हैं। The matrix is composed of 30% of organic materials, uh, chiefly collagen fibers वगैरह। 70% क्या होता है बेटा, uh, वही कैल्शियम सॉल्ट्स होते हैं जैसे कि phosphates, carbonates of calcium and magnesium. Functions क्या है बोन्स का? Bones form endoskeleton of vertebrates, they provide levers for movement and support for soft parts of the body. Bones also protect many delicate tissues and organs. तो सपोर्ट, प्रोटेक्शन, यही सब काम होता है किसका, हमारी हड्डियों का, और प्लस मूवमेंट्स भी, है ना। तो protection to delicate organs, movements, body movements में, और इसके अलावा आप बोल सकते हो कि आ, एक सपोर्ट बॉडी को प्रोवाइड करती है हड्डी, क्योंकि क्या बनाती है हमारी बॉडी का एंडोस्केलेटन बनाती है। एंडो मतलब अंदर, हमारी बॉडी का जो बेटा स्केलेटन है वो बॉडी के अंदर होता है ना, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, एंडोस्केलेटन, ठीक है। So this was all about connective tissue. हालांकि अभी हमने कंप्लीट नहीं किया है Connective Tissue को, मोस्ट प्रोबेबली हम अपने जो अगला जो हमारा सेशन होगा उसमें हम अपने Connective Tissues को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है बेटा। तो आज के इस सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए keep learning with definitesuccesspathshala. Bye bye, have a great day.